Hello hello hello, yes we are again live. Yes, hello hello hello, yes we are again live. Yes, चलो अभी अच्छी ऑडियो आ रही है, अभी ऑडियो ठीक है। Hello hello hello, yes we are. चलो सॉरी एवरीवन, हाँ देखना पड़ेगा अभी सिस्टम को, बहुत धोखा दे रहा है, बहुत ज़्यादा धोखा दे रहा है। यस चलिए, hello hello hello, good evening everyone, all clear, voice clear? Yes sir, चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है। यस यस यस, बहुत दिनों बाद, यस तीन चार दिन ही तो हुए रहे। Start, yes yes, all clear, now I can start. चलिए भैया भगवान का नाम लेके शुरुआत करते हैं, जय बजरंगबली। चलो स्टार्ट करते हैं। तो भैया आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं, yes yes, hello hello hello. So आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं अपना क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर नंबर ट्वेल्व, जिसका नाम है electromagnetic induction, ठीक है, जिसका हम लोग शॉर्ट फॉर्म क्या बोलते हैं, EMI। Yes, numericals भी बहुत जल्दी मिलने वाले हैं, टेंशन मत लो, मुझे पता है न्यूमेरिकल्स अटके हुए हैं, वो भी मिलेंगे, टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है, पढ़ाई करते रहना है। यस यस, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, आएंगे आएंगे आएंगे, मैं आपको बताऊंगा, टेंशन मत लो। तो स्टार्ट करते हैं हमारे electromagnetic induction से, ठीक है। तो I hope so everything is visible and audible. तो सबसे पहली बात, इस चैप्टर का नाम क्या है? <clears throat> चैप्टर का नाम है सर electromagnetic induction. अभी देखो हम एकदम डीप में नहीं जाएंगे, लेकिन हम लोग तो भी बहुत ही नाइन्टी परसेंट चीज़ें समझेंगे, ठीक है। अभी देखो यहाँ पर क्या है अपने पास, yes yes, T M T E sport, thank you so much चालीस रुपये के लिए, सुपर चैट के लिए। यस यस यस, आएगा, न्यूमेरिकल्स के वीडियो आएंगे, तभी ध्यान से सुनो। देखो ये होता क्या है, हम लोगों ने क्लास टेंथ में एक चीज़ पढ़ी थी, क्या पढ़ी थी कि अगर एक कंडक्टर के अंदर अगर हम लोग करंट पास करते हैं, अगर एक कंडक्टर के अंदर करंट पास करते हैं तो उसके अगल बगल में मैग्नेटिक फील्ड बन जाती है। क्या बन जाती है? Magnetic field. तो यहाँ पर हम लोग ने इनपुट क्या दिया था, हमारा इनपुट था करंट, हमारा इनपुट क्या था, वो तो था करंट। आउटपुट क्या था हमारा, हम लोग ने जब करंट पास किया कंडक्टर में से तो उसके अगल बगल में क्या बना, उसके अगल बगल में बना मैग्नेटिक फील्ड। तो कुछ साइंस साइंटिस्ट बोलते हैं कि अगर हम लोग ने करंट पास करके मैग्नेटिक फील्ड बनाई तो क्या हम लोग मैग्नेटिक फील्ड को यूज़ करके करंट बना सकते हैं?
क्या कर सकते हैं हम लोग? मैग्नेटिक फील्ड को हम लोग करंट बना सकते हैं। तो इसी के लिए, इसी के लिए हम लोग ये चैप्टर पढ़ने वाले हैं, जहाँ पर हम लोग ये देखने वाले हैं with the help of magnetic field how we can develop, how can we can induce EMF और करंट। ठीक है, इस चैप्टर में हम लोग जब जब मैं आपको बोलूँ वोल्टेज वोल्टेज या फिर पोटेंशियल डिफरेंस या फिर मैं बोलूँ ईएमएफ, सबका मतलब क्या है? वोल्टेज ही है। ईएमएफ बोलूँ तो भी क्या है, वो वोल्टेज ही है। ठीक है, अभी ध्यान से सुनो, तो यही, यही चीज़ हम लोग पढ़ने वाले हैं कि मैग्नेटिक फील्ड की वजह से करंट कैसे प्रोड्यूस हो रहा है। तो यहाँ पर हमारे पास दो एक्सपेरिमेंट दिए गए, ठीक है, जो हमारे पास फेमस साइंटिस्ट थे फेराडे ने, उन, उन्होंने हमें दो लॉ दिए, Faraday's first law, Faraday second law, which is very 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 important. और एक और साइंटिस्ट थे लेंस लॉ, उन्होंने दिया हमें, उनसे हमें ये पता चलता है डायरेक्शन ऑफ करंट। वो सारी चीज़ें हम लोग आगे आके डिस्कस करेंगे। बहुत ही छोटा चैप्टर है, एक से डेढ़ घंटा में अपने चैप्टर खत्म हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं। देखो, तो सबसे पहली बात, अभी ये सारी चीज़ें तो हम लोग आगे जाके पढ़ ही लेंगे, ठीक है, magnetic field due to electric current में ही पढ़ेंगे, इसको अभी हटा देता हूँ। सबसे पहली चीज़ जो है आपको जो पता होना चाहिए वो होना चाहिए मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होता है। क्या मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होता है? अभी देखो, मैग्नेटिक फ्लक्स मतलब क्या, मान लो आपके पास मैग्नेटिक फील्ड है, अभी magnetic field is denoted by B है, वो मैग्नेटिक फील्ड एक एरिया से पास हो रही है, एक एरिया में से पास हो रही है, तो जितनी मैग्नेटिक फील्ड उस एरिया में से पास होगी तो उसको हम लोग बोलेंगे फ्लक्स। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मान लेते हैं कि यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड 10 मैग्नेटिक फील्ड पास हो रही है इसके अंदर से, इस एरिया के अंदर से, तो हम लोग क्या बोलेंगे, फ्लक्स कितना है, 10 फ्लक्स है। और उसका फॉर्मूला क्या है निकालने का, फॉर्मूला बड़ा ईजी है, B vector dot product A vector. अभी ए भी क्या है, वेक्टर है। अभी ये वेक्टर कैसे फाइंड आउट करते हो आप लोग, वेक्टर हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर होता है, वेक्टर हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर होता है। अगर अपना सरफेस ऐसा है तो वेक्टर ऐसा होगा, अपना सरफेस ऐसा है ऐसा है तो अपना वेक्टर ऐसा होगा। तो हमेशा फ्लक्स निकालने के लिए फॉर्मूला क्या है, फ्लक्स निकालने का फॉर्मूला है magnetic field and area vector. Theta क्या होता है, angle between magnetic field and area vector. अगर हम लोग मान लेते हैं कि आपका जो एंगल है थीटा है वो क्या है, पैरेलल है, ठीक है, बी भी एक तरफ है, ए भी एक तरफ है, तो जब पैरेलल होते हैं तो एंगल कितना होता है, zero, angle zero, cos zero की वैल्यू कितनी होती है, वन होती है, कॉस जीरो की वैल्यू कितनी होती है, वन होती है। यस, तो यहाँ पर देखो आपको क्या मिल जाएगा, जो फ्लक्स होगा कितना हो जाएगा, बी ए हो जाएगा। तो सबसे पहला फॉर्मूला इस चैप्टर का आपका आ गया, flux is equals to B A, और फ्लक्स की यूनिट क्या होती है, वेबर होती है। यस, तो पहला यूनिट आपको मिल गया। चलो ये समझ में आ गया क्या करना है। अभी यहाँ पर हमें कुछ एक्सपेरिमेंट दिए गए थे, फैराडे ने हमको दो एक्सपेरिमेंट करके दिखाया था। ये पहला एक्सपेरिमेंट है। अभी एक्सपेरिमेंट में होता क्या, ध्यान से सुनना। आपके पास एक कॉइल होती है, क्या होती है आपके पास एक कॉइल होती है, उस कॉइल से एक हम लोग ने गैल्वेनोमीटर लगा के रखा है। क्या लगा के रखा है, galvanometer. Sir what is galvanometer? अभी आधे लोग को पता होगा, आधे लोग को पता नहीं होगा। Galvanometer is a device which is used to detect current. Galvanometer क्या है sir? Galvanometer it is a device, it is a device which is used to detect current.
ठीक है, करंट डिटेक्ट करने का काम आता है। तो हमने क्या किया, हम लोग ने एक सोलेनॉइड ले लिया, एक कॉइल ले लिया। अभी उस कॉइल और उसको हम लोग ने क्या किया, उसको हम लोग ने गैल्वेनोमीटर के साथ लगा दिया। फिर हमने एक मैग्नेट लिया, क्या किया हम लोग ने, एक मैग्नेट लिया। अभी जब इस मैग्नेट को आप नज़दीक लेके आते हो, दूर लेके जाते हो, नज़दीक लेके आते हो, दूर लेके जाते हो, नज़दीक लेके आते हो, दूर लेके जाते हो, तो इसमें देखा क्या गया कि जब आप मैग्नेट को नज़दीक लेके आ रहे हो, दूर लेके जा रहे हो, तो यहाँ पर गैल्वेनोमीटर में कुछ डिफ्लेक्शन दिख रहा था। क्या दिख रहा था? डिफ्लेक्शन। इसका मतलब क्या है कि गैल्वेनोमीटर में ऐसा संकेत आ रहा था कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ करंट प्रोड्यूस हो रहा है, इंड्यूस्ड हो रहा है। किसकी वजह से? इस मैग्नेट की वजह से, इस मैग्नेट की वजह से। तो जो यहाँ पर मैग्नेट को अपन मूव करते टाइम आगे लेके जा रहे हैं, पीछे लेके आ रहे हैं, आगे लेके जा रहे हैं, पीछे लेके आ रहे हैं, कहाँ पर? मैग्नेटिक फील्ड में। तो एक्चुअली में उसके वजह से क्या हो रहा है, करंट इंड्यूस हो रहा है उस कॉइल में। और उस करंट को हम लोग क्या बोलते हैं, कैसे डिटेक्ट करते हैं? By using galvanometer. कैसे करते हैं? By using galvanometer. ये था पहला एक्सपेरिमेंट, ये था पहला एक्सपेरिमेंट। अभी सेकंड पॉइंट क्या सर, अगर हम लोग ने इन दोनों को एक कॉइल ले लिया, एक मैग्नेट ले लिया, आजू बाजू में रख दिया, तो क्या अपने को इन्फिनिटी एनर्जी मिलेगी? नहीं भैया, मैग्नेट के बीच में और कॉइल के बीच में रिलेटिव मोशन होना चाहिए। Sir what do you mean by relative motion? या तो आपकी मैग्नेट मूव होना चाहिए, मैग्नेट मूव होते रहना चाहिए, कि स्पीड क्या होनी चाहिए, दोनों में रिलेटिव मोशन होना चाहिए, कोई एक ना एक ऐसे कंटिन्यूसली मूव होना चाहिए। उसके वजह से क्या होगा, करंट इंड्यूस होगा, करंट प्रोड्यूस होगा, उसके वजह से ईएमएफ इंड्यूस होगा। वो कितना ईएमएफ इंड्यूस होता है वो हमको फैराडेज लॉ ने बताया। ये हो गया पहला एक्सपेरिमेंट, ये हो गया पहला एक्सपेरिमेंट। सेकेंड एक्सपेरिमेंट क्या था? सेकेंड एक्सपेरिमेंट ये था, ठीक है, ये दो कॉइल, दो, दो कॉइल वाला एक्सपेरिमेंट था। अभी साइंटिस्ट ने क्या किया, उन्होंने बोला कि नहीं अभी अपने को मैग्नेट मैग्नेट बहुत हो गया, अपन दो कॉइल लेते हैं, एक कॉइल ये हो गया और एक कॉइल यहाँ पर हो गया, ठीक है। एक प्राइमरी कॉइल बोल रहे थे, एक सेकेंडरी कॉइल। एक कॉइल में हम लोग ने लगा दी बैटरी वैटरी, क्या लगा दी, बैटरी लगा दी, की लगा दी, सब कुछ लगा दी। और एक में हम लोग ने लगा दिया गैल्वेनोमीटर, क्या लगा दिया, गैल्वेनोमीटर, ठीक है। जिसमें हम लोग ने बैटरी वैटरी लगाई उसको हम लोग प्राइमरी बोलते हैं, जिसपे हम लोग ने बैटरी वैटरी लगाया उसको प्राइमरी बोलते हैं, और जिसमें चीज़ें बनने वाली है, इंड्यूस होने वाली है, उसको हम लोग सेकेंडरी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सेकेंडरी बोलते हैं। अभी ध्यान से सुनना, प्राइमरी सेकेंडरी ध्यान से सुनना। देखो अभी हम लोग क्या करेंगे, जब हम लोग इस की को क्लोज करेंगे, ओपन करेंगे, क्या करेंगे, क्लोज करेंगे या फिर ओपन करेंगे, तो क्या होगा, इसके अंदर से करंट जाएगा। जब इसके अंदर से करंट फ्लो करना स्टार्ट होगा तो क्या बनेगा, यहाँ पर इस कॉइल के आजू बाजू में मैग्नेटिक फील्ड बनेगी। वो मैग्नेटिक फील्ड क्या करेगी, इस बाजू वाले कॉइल के साथ जाके लिंक होगी, क्या होगी, लिंक होगी। और जब ये कॉइल में से मैग्नेटिक फील्ड इस कॉइल में जाके लिंक होगी, कॉइल नंबर टू में, तो क्या होगा, इस कॉइल के अंदर होगा ईएमएफ इंड्यूस। क्या होगा, ईएमएफ इंड्यूस। तो जब सर्किट को क्लोज किया, मैग्नेटिक फील्ड बनी, ईएमएफ इंड्यूस हुआ। जब सर्किट ओपन किया, मैग्नेटिक फील्ड चेंज हुई, फिर ईएमएफ इंड्यूस हुआ अपोजिट डायरेक्शन में। और जब आप लोग की को क्लोज करके रखते हो, ठीक है, एक बार की को क्लोज किया, कांस्टेंट करंट फ्लो करने लगा। जब कांस्टेंट करंट फ्लो करने लगा तो कांस्टेंट मैग्नेटिक फील्ड बनी। कांस्टेंट मैग्नेटिक फील्ड से ईएमएफ इंड्यूस नहीं होता, ईएमएफ इंड्यूस नहीं होता।
समझ में आ रहा है? यस, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपका जो मैग्नेटिक फील्ड होना चाहिए, मैग्नेटिक फील्ड होना चाहिए जो कॉइल के साथ लिंक होगा वो बार बार चेंज होना चाहिए। ये मैग्नेटिक फील्ड चेंज होने की जगह पे अपन क्या बोलेंगे कि बार बार फ्लक्स चेंज होना चाहिए। अगर फ्लक्स चेंज होगा तभी ईएमएफ इंड्यूस होगा, अगर फ्लक्स कांस्टेंट रह गया तो ईएमएफ इंड्यूस नहीं होगा। यह हमको फैराडे ने बताया और यह हमको उन्होंने दो एक्सपे ये दे दिए हमको, क्या बोलते हैं, लॉ दे दिए। तो पहला लॉ क्या बोलता है, पहला लॉ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आएंगे ही आएंगे, तो आपको पढ़ के जाना है statement. What is first law? First law Faraday's law first electromagnetic induction. तो वो क्या है, whenever there is a change of magnetic flux in a close circuit and induce EMF is produce in the circuit. तो कब, जब तक आपके फ्लक्स चेंज हो रहे हैं, फ्लक्स चेंज होंगे एक सर्किट के अंदर, फ्लक्स चेंज होना मतलब मैग्नेटिक फील्ड चेंज होना, फ्लक्स चेंज होना मतलब मैग्नेटिक फील्ड चेंज होना। अब ये एरिया तो थोड़ी चेंज होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होना मतलब मैग्नेटिक फील्ड चेंज होना। मैग्नेटिक फील्ड पहले चार जा रही थी, फिर दस जा रही है, फिर बीस जा रही है, तो मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रही है। मैग्नेटिक फील्ड चेंज होने की वजह से मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होने की वजह से ईएमएफ प्रोड्यूस होगा। अगर आपका फ्लक्स कांस्टेंट रहेगा तो मैग्नेटिक कांस्टेंट फ्लक्स रहेगा तो आपका ईएमएफ इंड्यूस नहीं होगा, ये बात समझ लो। सेकेंड लॉ उन्होंने क्या बोला था, सेकेंड लॉ उन्होंने बोला था कि जो आपका ईएमएफ है, ठीक है, ये लॉ दे दिया था कि EMF is directly proportional to rate of change of flux with respect to time, rate of change of flux with respect to time. Clear है? Yes yes. अभी यहाँ से प्रोपोर्शनलिटी साइन हटानी है तो एक कांस्टेंट आ जाएगा, उस कांस्टेंट की वैल्यू, उस कांस्टेंट की वैल्यू वन होती है और इसलिए हम लोग फॉर्मूला लेते हैं d phi by d t. क्या लेते हैं, d phi by d t. और ये है आपका सेकेंड लॉ। सेकेंड लॉ क्या बोलता है, the magnitude of induce EMF. तो इंड्यूस ईएमएफ होता है, पहले लॉ ने क्या बोला कि मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा तो ईएमएफ इंड्यूस होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा तो ईएमएफ इंड्यूस होगा क्लोज कॉइल में, लेकिन कितना होगा, पाँच वोल्ट होगा, दस वोल्ट होगा, पचास वोल्ट होगा, कितना होगा? तो वो हमको सेकेंड लॉ बताता है कि कितना अपना ईएमएफ इंड्यूस होगा। तो सेकेंड लॉ में क्या बोला गया, the magnitude of induce EMF produce in the circuit is directly proportional to the rate of change of magnetic flux link with the circuit. This this law is known, also known as quantitative law as given by the magnitude etcetera etcetera. तो ये आप लोग देख सकते हो, ठीक है। तो ये आपका बन गया पहला फार्मूला, ये आपका बन गया पहला फार्मूला। तो फर्स्ट लॉ से क्या पता चला, अभी तक हम लोग ने क्या क्या किया, फ्लक्स पढ़ लिया, उसके बाद में हम लोग ने पढ़ा कि फेराडे ने दो एक्सपेरिमेंट किया था, एक कॉइल लेके एक मैग्नेट लेके, फिर बाद में दो कॉइल लेके एक्सपेरिमेंट किया, फिर वो सब होने के बाद उन्होंने अपना दो लॉ दे दिया। पहले लॉ में बोला कि जब तक मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता रहेगा, क्या बोल रहा हूँ, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता रहेगा तब तक सर्किट में ईएमएफ इंड्यूस होगा। क्या होगा, ईएमएफ इंड्यूस होगा। और सेकेंड लॉ में क्या बोला था कि कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा, कि EMF induce is directly proportional to rate of change of flux with respect to time. Proportionality sign हटाओगे, कांस्टेंट आएगा, उस कांस्टेंट की वैल्यू वन होती है, तो आपको ये फॉर्मूला मिल गया E is equals to d phi by d t, E is equals to d phi by d t. बोलो इतना समझ में आ गया? यस, हाँ ना बोलो, यस और नो बोलो। अभी यहाँ पर एक, जब आप लोग फर्स्ट लॉ को, सेकंड लॉ को और थर्ड लॉ, थर्ड लॉ क्या है सर? थर्ड लॉ है आपका लेंस लॉ, ठीक है, वो लेंस साइंटिस्ट ने दिया था। अभी उन्होंने क्या बोला था, अभी मेन फार्मूला है अपना, ध्यान से सुनना, मेन फार्मूला क्या है देखो, पहला फार्मूला था कितना हो रहा है, दूसरे फार्मूला से हमको ये पता चल गया d phi by d t, यहाँ से अपने को फार्मूला मिल गया था d phi by d t. और फ्लक्स का फार्मूला क्या था सर? फ्लक्स का फार्मूला था बी ए कॉस थीटा, बराबर है। तो यहाँ पर है ना, जब उसके अंदर करंट प्रोड्यूस होता था, जब भी उसके अंदर करंट प्रोड्यूस होता था तो होता क्या था, ध्यान से सुनना, एक्सपेरिमेंट नहीं पूछते, लॉ पूछते। एक्सपेरिमेंट करके उन्होंने ऑब्जर्वेशन किया था और उस ऑब्जर्वेशन के ऊपर उन्होंने लॉ लिखे थे, ठीक है। ऑब्जर्वेशन नहीं पूछते, एक्सपेरिमेंट नहीं पूछते, लेकिन आपको पता होना चाहिए, आप कुछ तो लिख पाओगे, ठीक है। तो ये माइनस साइन क्यों आ गया? अब ये माइनस साइन का रीजन देने के लिए हमारे पास आ गया लेंस लॉ, ठीक है। कौन आ गया हमारे पास? लेंस लॉ आ गए। ये हमारा लॉ मिरर का लॉ नहीं है, सबसे पहली बात ये हमारे पास मिरर विरर का लॉ नहीं है। ये बच्चे लोग यहाँ पर लेंस लॉ मिरर का लॉ लिख के आते हैं, ठीक है। One upon F is equals to one upon V plus one upon U, ऐसा ऐसा लिख के आते हैं। भाई लेंस लॉ है electromagnetic induction वाला टॉपिक, ठीक है। ये लॉ ध्यान से सुनना। अब ये माइनस साइन का रीज़न ये लेंस लॉ ने हमको दिया था। किसने दिया था? ये लेंस लॉ ने हमको ये रीज़न दिया था। अभी इन्होंने क्या बोला था, सबसे पहले लेंस लॉ किसके लिए यूज होता है? To find the direction of current, direction of current find out करने के लिए यूज होता है। सेकेंड चीज स्टेटमेंट क्या है, तो according to this rule the direction of induced current in this circuit is such that magnetic field produced by the induced current opposes the change in magnetic flux that induces the current. अभी यहाँ पर ध्यान से सुनना, एकदम ध्यान से सुनना। अभी यहाँ पर होता क्या है, यहाँ पर अभी देखो, इसको मैं समझाता हूँ आपको, <clears throat> ध्यान से सुनना, एकदम ध्यान से। इसको मैं यहाँ पर एक और स्लाइड ले लेता हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना।
अभी देखो लेंस लॉ समझने के लिए सबसे पहले बात, आपके पास क्या आ गया, आपके पास एक कॉइल आ गई। उस कॉइल में से जब करंट ऐसा फ्लो करेगा, जब करंट ऐसा फ्लो करेगा तो मैग्नेटिक फील्ड कैसे बनेगी? देखो आपको पता है, आपको यहाँ पर राइट हैंड थंब रूल से आप बता सकते हो। तो देखो करंट ऐसा जा रहा है, इस साइड जा रहा है, तो अपना डायरेक्शन नीचे आ रहा है, थंब नीचे जा रहा है, थंब नीचे जा रहा है, इसका मतलब क्या है? थंब नीचे आ रहा है, इसका मतलब क्या है भैया बोलो? मैग्नेटिक फील्ड ऐसे बाहर निकलेगी, बाहर निकल रही है, ऐसे बाहर निकल के ऐसे अंदर आएगी, ऐसे बाहर निकल के ऐसे अंदर आएगी। तो ऊपर क्या बनेगा, ऊपर क्या बनेगा, यहाँ पर बनेगा साउथ, यहाँ पर बनेगा साउथ। और एक करंट का डायरेक्शन क्या है, क्लॉकवाइज है। करंट का डायरेक्शन देखो क्लॉकवाइज है। तो for clockwise current flow, clockwise current flow के लिए क्या बनता है, साउथ पोल बनता है। क्या बनता है, साउथ पोल बनता है। क्लियर है? अभी सेम मैंने करंट का डायरेक्शन देखो, हाँ क्या कर रहा हूँ मैं, करंट का डायरेक्शन देखो क्या कर दिया मैंने, करंट का डायरेक्शन उल्टा कर दिया। क्या कर दिया मैंने, करंट का डायरेक्शन उल्टा कर दिया। और जब मैंने करंट का डायरेक्शन उल्टा कर दिया तो क्या हो रहा है, ध्यान से देखना क्या होगा sir. Right hand thumb rule लो, देखो ऐसा जा रहा है ऊपर ऊपर ऊपर, अपनी मैग्नेटिक फील्ड ऐसे बाहर निकलेगी। मैग्नेटिक फील्ड बाहर कहाँ से निकलती है, मैग्नेटिक फील्ड कहाँ से निकलती है, नॉर्थ पोल से निकलती है। तो जब हमारा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन होगा करंट का, तब यहाँ पर कौन सा पोल बनेगा, नॉर्थ पोल बनेगा। कौन सा पोल बनेगा, नॉर्थ पोल बनेगा। बोलो समझ रहा है, बोलो समझ रहा है। Negative signs in Lenz law indicates the direction of current. Yes, तो मैं आपको वही बता रहा हूँ। देखो तो जब भी, अभी ध्यान से सुनो, मैं इसका एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ, ठीक है। अभी लेंस लॉ क्या करवाता है, यहाँ पर देखो इसका ये एप्लीकेशन है आगे, ये यहाँ पर बता के दे रहा है कि एक्चुअल में होता क्या है। तो देखो एप्लीकेशन ये समझ में आ गया, ये स्टेटमेंट यहाँ पर है आपके पास कि जो आपका देखो आपने मैग्नेट डाला कॉइल के अंदर, मैग्नेट जैसे गया उसके अंदर क्या हुआ, करंट इंड्यूस हुआ। जितना मैग्नेट अंदर जाएगा उतना आपका करंट वहाँ पर ज़्यादा बनेगा, अंदर जा रहा है बाहर आ रहा है, अंदर जा रहा है बाहर आ रहा है, करंट इंड्यूस हो रहा है, करंट इंड्यूस हो रहा है, करंट इंड्यूस हो रहा है। अभी जो करंट इंड्यूस हुआ कॉइल के अंदर, अभी कॉइल है ना तो खुद अपनी मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा, करंट आ गया मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा। अभी वो मैग्नेटिक फील्ड ऐसे बनाएगा, करंट को ऐसे सेटअप करेगा कि जो मैग्नेट आ रहा था ना वो उसको अपोज करेगा। फॉर एग्जाम्पल मान लो ये कॉइल है और यहाँ पर ये नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है, आगे वाला नॉर्थ पोल पीछे वाला साउथ पोल। नॉर्थ पोल नज़दीक आ रहा है, नॉर्थ पोल आया, मैग्नेटिक फील्ड लेके आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है। जैसे मैग्नेटिक फील्ड लेके आया करंट इंड्यूस हुआ, करंट इंड्यूस होने की वजह से मैग्नेटिक फील्ड बनी किसमें, कॉइल के अंदर। और जैसे मैग्नेटिक फील्ड बनी कॉइल के अंदर, अभी वो ऐसे बनेगी, करंट ऐसे सेटअप होगा कि इस नॉर्थ को अपोज करने वाला यहाँ पर एक नॉर्थ पोल बनेगा। मतलब करंट कैसे सेटअप होगा, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में सेटअप होगा, ताकि ये मैग्नेट के नॉर्थ पोल को वो रिपल करे। और जैसे ही वो दूर जाएगा मैग्नेटिक फील्ड कम हो गई, मैग्नेटिक फील्ड कम हो गई, करंट का डायरेक्शन रिवर्स हो जाएगा और यहाँ पर साउथ पोल बन जाएगा, ताकि ये जब दूर जा रहा है तो इसको दूर ना जाने दे। मतलब नज़दीक आ रहा है तो नज़दीक आने नहीं देगा और दूर जा रहा है तो दूर जाने नहीं देगा। समझा? यस और नो?
बोलो, नज़दीक आ रहा है तो नज़दीक आने नहीं देगा, दूर जा रहा है तो दूर जाने नहीं देगा। मतलब ये नज़दीक आएगा तो सेम पोल का बना के उसको दूर करेगा, और दूर जाएगा तो अपोजिट पोल बना के नज़दीक खींचेगा। समझा? यस और नो? यस और नो? अभी यहाँ पे फिर से आप सुन लेना। अभी देखो यही एग्जाम्पल यहाँ पे लिख के दिया है आपको। ये देखो, ये है आपका एक मैग्नेट, ये है आपका कॉइल है एक, और यहाँ पर आपका है मैग्नेट, ठीक है। ये फ्री फॉल है, ठीक है। मैग्नेट को आप लोग ऐसे ऊपर से डाल रहे हो, नीचे आपकी कॉइल है। तो जब आपका मैग्नेट ऊपर से नीचे आएगा, नॉर्थ पोल है, मैग्नेटिक फील्ड ऐसे लेके आएगा, तो जैसे ही नॉर्थ पोल मैग्नेटिक फील्ड लेके आएगा, इसके अंदर जाएगा, तो इसके जैसे क्या होगा, इसके अंदर क्या होगा, एक करंट सेटअप होगा। अभी वो करंट कैसे होगा सर, पोल्स कैसे चेंज हो सकते हैं एक ही मैग्नेट के? जब बेटा वो दूर जाता है ना तो उसकी मैग्नेटिक फील्ड कम हो जाती है, मैग्नेटिक फ्लक्स कम हो जाता है, उसके वजह से वहाँ पर करंट का डायरेक्शन अपोजिट हो जाता है। तो ये जब आप लोग दो ये पढ़ोगे ना, दो एक्सपेरिमेंट पढ़ोगे, तो उसमें आपको लिख के दिया है कि जब आप on close open close open करते हो ना, तो उसके वजह से करंट का डायरेक्शन बार बार चेंज होता है। करंट का डायरेक्शन चेंज होने की वजह से पोल्स चेंज होते हैं, ठीक है। तो जब दो पढ़ोगे ना आप लोग एक्सपेरिमेंट टेक्स्ट बुक में से, तब आपको समझ में आ जाएगा। तो अभी मैं कहाँ था, हाँ देखो मैग्नेट यहाँ से जा रहा है, अभी मैग्नेट नीचे गिर रहा है नॉर्थ पोल के साथ, तो अपना लॉ क्या बोल रहा था, नॉर्थ पोल के साथ जब ये नीचे गिरेगा तो यहाँ पर क्या बनना चाहिए, यहाँ पर नॉर्थ पोल बनना चाहिए। अभी नॉर्थ पोल बनने के लिए क्या बनेगा, एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज क्या बनेगा, करंट, करंट बनेगा एंटी क्लॉकवाइज। अभी एंटी क्लॉकवाइज क्या रहता है, घड़ी के अपोजिट में क्या रहता है, घड़ी के अपोजिट में करंट फ्लो करेगा। अभी घड़ी के अपोजिट में करंट फ्लो करेगा, इसका मतलब यहाँ पर भी क्या बनेगा, नॉर्थ पोल बनेगा, और नीचे क्या बनेगा, साउथ पोल बनेगा। ऊपर नॉर्थ पोल बना तो जैसे वो नज़दीक आया तो इसके वजह से यहाँ पर नॉर्थ पोल बना, नॉर्थ पोल की वजह से यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड बनी, और ये मैग्नेटिक फील्ड इस मैग्नेट को अपोज कर रही है, ऊपर जा ऊपर जा ऊपर जा। और जैसे ये दूर चला गया तो मैग्नेटिक फ्लक्स कम हो गया, मैग्नेटिक फ्लक्स कम हो गया तो उसको मरने नहीं देगा, तो अपना करंट का डायरेक्शन उल्टा कर लेता है, और जैसे अपना करंट का डायरेक्शन उल्टा कर लेता है वो उसको अट्रैक्ट करने लगता है, फिर यहाँ पर साउथ बन जाता है, क्या बन जाता है, साउथ बन जाता है, ठीक है। और यही ऐसा ऊपर नीचे ऊपर नीचे चलता रहता है। यस और नो? यहाँ पर आप सब कुछ पढ़ सकते हो, राइट हैंड थंब रूल से आप लोग ये दे सकते हो, मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन दे सकते हो, कैसे वो अप्रोच कर रहा है कैसे नहीं कर रहा है, ये पढ़ सकते हो, ठीक है। अभी डिटेल में पढ़ने का अपने पास टाइम नहीं है, ओके। अभी यहाँ पर एनर्जी कंजर्वेशन के लिए क्या है मतलब, ठीक है। अभी सुनो, एनर्जी कंजर्वेशन में क्या बोला गया है कि जो आप लोग काम करवा रहे हो, मैग्नेट को आगे पीछे, कॉइल को आगे पीछे, करंट को फ्लो करवा रहे हो, इसका मतलब आप लोग क्या कर रहे हो, मैकेनिकल वर्क कर रहे हो। वही मैकेनिकल का मैकेनिकल वर्क क्या हो रहा है, वही मैकेनिकल वर्क क्या हो रहा है आपका, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में स्टोर हो रहा है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में स्टोर हो रहा है। इस इसलिए इसको बोला जाता है energy conservation in Lenz law. ये फॉलो करता है कि आप जितना भी मैकेनिकल काम करोगे वो डायरेक्टली इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट हो जाएगा, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं है।
यस, ट्राई करो याद करने का, नहीं रहता है छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है। एक क्वेश्चन छोड़ दोगे कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसकी वजह से पूरा चैप्टर ऑप्शन में नहीं रखना है। ओके अमन, चलो बहुत बढ़िया। तो अभी तक अपन ने क्या क्या पढ़ा, इसमें से इंपॉर्टेंट क्या क्या था ध्यान से सुन लो, बता दो। सबसे पहले अपन ने पढ़ा फ्लक्स निकालना। तो फ्लक्स का फॉर्मूला क्या है, फ्लक्स का फॉर्मूला क्या है, flux is equals to B A cos theta. Second formula हम लोग ने पढ़ा फैराडेज का फर्स्ट लॉ, फैराडेज का सेकेंड लॉ और लेंस लॉ। और क्या पढ़ा, लेंस लॉ पढ़ा। फैराडेज के फर्स्ट लॉ में क्या बोलता है कि जब तक मैं चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स होगा तब तक आपका ईएमएफ इंड्यूस होगा। सेकेंड लॉ से हमें क्या पता चलता है कि ईएमएफ कितना इंड्यूस होगा, E is equals to minus d phi by d T. और ये माइनस साइन कैसे आया, ये एक्सप्लेनेशन कौन देता है, लेंस लॉ देता है। ये एक्सप्लेनेशन कौन देता है, लेंस लॉ देता है। लेंस लॉ के दो एप्लीकेशन है, दोनों अपन ने देख लिए, एक एनर्जी कंजर्वेशन वाला है और एक वो डायरेक्शन वाला, मैग्नेट को जो अपन ने ड्रॉप किया था। ये हो गया आपके अभी तक अपन ने जो जो किए हैं। क्लियर है इतना, यस और नो? अब ये तीसरा, लेंस लॉ और फैराडे लॉ को मिला दिया, लेंस लॉ और फैराडे लॉ को मिला दिया। ऐसे कुछ भी इसमें कुछ भी ये नहीं है, ये नया नहीं है, सेम टू सेम वही दिया है, फॉर्मूला वही बता के दिया अपने को, खाली यहाँ पर आपको कंफ्यूज करने वाले हैं, खाली यहाँ पर कंफ्यूज करने के लिए। बेटा ऑलरेडी अंजलि मैम ने इंपॉर्टेंस चैप्टर बता दिया है, आप फिर से देख सकते हो। तो यहाँ पर देखो लेंस लॉ और फैराडे लॉ को मिला दिया है, तो देखो कैसे मिलाया, ध्यान से देखना। अपने पास E is equals to minus d phi by d T है, minus d phi by d T. Phi का फॉर्मूला क्या था, फाई का फॉर्मूला था बी ए कॉस थीटा, या फिर क्या बोलोगे बी डॉट ए, यहाँ पे उठा के रख दो तो क्या बनेगा sir, minus d B dot A divided by d T. अभी यहाँ पर चेंज क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड चेंज होती है, तो बाहर क्या निकलेगा, बाहर निकलेगा ए वेक्टर, तो d B by d A. Yes yes, induce EMF और induce current is equals to rate of change of magnetic flux. Induce EMF बोलो बेटा, ठीक है, ईएमएफ बोलो। तो ये आपको प्रूफ करके दिखाने के लिए बोला गया है कि लेंस लॉ और फैराडेज लॉ को मिला दो तो आपको एक नया लॉ बन जाएगा जो कि अपन ने पहले पढ़ लिया, E is equals to minus d phi by d T. Okay, आगे चलते हैं। अब यहाँ पर देखो, हाँ, यहाँ पर कुछ अपने को दिया है। यस, अगर खाली आपने मैग्नीट्यूड कंसिडर किया तो मैग्नीट्यूड के लिए आपका आएगा d phi by d T only, minus sign नहीं लेना है।
दो घंटे का चैप्टर है, ज़्यादा से ज़्यादा दो घंटे का चैप्टर है। अभी हाँ एक और फार्मूला, यहाँ पर मैग्नेटिक फ्लक्स से अपन मैग्नेटिक फील्ड का फार्मूला निकाल सकते हैं, बहुत बच्चों को नहीं आता है। तो ये देखो फ्लक्स का फार्मूला था बी ए बराबर, तो बी को साइड में कर दो, क्या बन जाएगा, फ्लक्स अपॉन एरिया। फ्लक्स की यूनिट क्या थी, वेबर, एरिया की यूनिट क्या थी, मीटर स्क्वायर। तो ये आपका बन गया मैग्नेटिक फील्ड का यूनिट और मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला। तो ये भी आप लोग ध्यान से देख सकते हो, और उसको हम लोग टेस्ला भी बोलते हैं। आगे तो अभी तक अपन ने क्या क्या किया, ये तीन लॉ देख लिया अपन ने। आगे चलते हैं, आगे आगे आगे, फ्लक्स ऑफ द फील्ड, फिर से ये फालतू की टॉपिक। अब इसको मैं कैसे समझाऊँ, ध्यान से देखना। सबसे पहले इसको कैसे दिखाया गया आपको, यहाँ पर दो डायग्राम दिखाया गया। तो दो डायग्राम, डायग्राम नंबर ए और डायग्राम नंबर बी देखो। डायग्राम नंबर ए क्या दिखाया है, diagram number A is the part of diagram number B, diagram number A is the part of diagram number B. Yes Aman, very good. तो डायग्राम नंबर बी पहले देखना है अपने को। बी में क्या दिया है, एक सरफेस दिया है, उस सरफेस में से अपने एक छोटा सा पार्ट निकाल लिया है, डी ए पार्ट, और उस डी ए में से कितना फ्लक्स बनेगा वो देखेंगे। फिर उसके बाद में इंटीग्रेशन लगा देंगे और टोटल एरिया में से फ्लक्स देखेंगे कितना होता है। तो अगर मैं यहाँ पर एक एकदम बेसिक बता दूँ कि जब आपका फ्लक्स कांस्टेंट होता है, जब आपका फ्लक्स कांस्टेंट होता है, या फिर हम बोल सकते हैं मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट होती है, मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट होती है, तो आपका फॉर्मूला होता है flux is equals to B A cos theta, या फिर बोल सकते हो बी ए। ध्यान से सुनना, डेरिवेशन नहीं आता इसका, डेरिवेशन नहीं आता। सेकेंड, अगर आपका मैग्नेटिक फील्ड या फिर मैग्नेटिक फ्लक्स कांस्टेंट नहीं रहता, कांस्टेंट नहीं रहता, तब आप लोग फ्लक्स कैसे निकालोगे, तब आप लोग फ्लक्स निकालोगे integration B dot D A. कैसे निकालोगे, B dot D A. Yes yes, बोलो फटाफट। तो यही आपको यहाँ पर प्रूफ करके दिखाया है। देखो सबसे पहले यहाँ पर एक छोटा सा एलिमेंट ले लो। जब आप लोग ने छोटा सा एलिमेंट लिया था तो उसका, उसके अंदर से कितना फ्लक्स बनेगा, छोटा सा एरिया है तो थोड़े से ही फ्लक्स जाएंगे ना, दो तीन मैग्नेटिक फील्ड ही जाएगा। तो उसके जैसे क्या लिखोगे, छोटी चीज़ के लिए अपन डी लिखते हैं, तो छोटे से फ्लक्स में से छोटा सा एरिया है तो डी बी ए लिख दिया, तो यहाँ से आप लोग का छोटा फ्लक्स के लिए बन गया। अगर आपको पूरे फ्लक्स के लिए निकालना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेशन लगाना पड़ेगा। इंटीग्रेशन लगाओगे तो आपके लिए ये फॉर्मूला बन जाता है, बात खत्म, इतना ही है। तो फिर से बोल रहा हूँ, ध्यान से सुनना, एकदम ध्यान से, फिर से सुन लो। मैं क्या बोल रहा हूँ कि जब मैग्नेटिक फील्ड और मैग्नेटिक फ्लक्स इज कांस्टेंट, हम लोग फ्लक्स लिखते हैं बी ए कॉस थीटा और बी ए, क्लियर है। जब आपका मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट नहीं रहता, जब मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट नहीं रहता तब integration B dot D A आ जाता है।
समझ रहा है बात? यस और नो? इन सबको हटा दो। यस, कितने लोगों को डेरिवेशन चाहिए भाई? इसका डेरिवेशन कितने लोगों को चाहिए? मैंने तो वैसे तो समझा ही दिया है। इंटीग्रेशन कर लोगे तो उसमें देखो खाली इंटीग्रेशन लगा दिया, ख़त्म। अभी इसमें से अपन कुछ भी बाहर नहीं निकाल सकते। क्यों नहीं निकाल सकते? क्योंकि इरेगुलर शेप है, ठीक है, एरिया बराबर नहीं है, मैग्नेटिक फील्ड कहीं पे ज़्यादा है कहीं पे कम है, तो इंटीग्रेशन में से बी बाहर नहीं आएगा, बी बाहर नहीं आएगा क्योंकि बी सेम नहीं है। यस, वो कांस्टेंट था B A cos theta, not constant the integration of B A dot B D A. Yes, हाँ ना बोलो, कितने लोगों को समझ गया? बार बार बोल रहा हूँ, देखो उसके ऊपर भी क्वेश्चन नहीं आएगा। Flux of the field topic क्यों दिया सर? फ्लक्स समझने के लिए कि जब छोटे से एरिया से फ्लक्स निकालोगे तो कैसे कैलकुलेट करोगे, जब बड़ा एरिया होगा और इरेगुलर साइज में मैग्नेटिक फील्ड अलग अलग होगी तो कैसे आप लोग फ्लक्स फाइंड आउट करोगे। बस इतना ही उसका यूज था, और उसका यूज नहीं है, कुछ भी, कुछ भी यूज नहीं है, क्वेश्चन भी नहीं आया आज तक। क्लियर है? हाँ, आप क्लियर होगा ना सर? अब क्वेश्चन नहीं आएगा तो क्यों पढ़ा रहे हो, छोड़ो जाने दो, क्वेश्चन नहीं आएगा ना छोड़ो। अगर मैं नहीं लेता हूँ तो बच्चे बोलने लगते सर आपने ये टॉपिक छोड़ दिया, ओ my God sir आपने ये टॉपिक छोड़ दिया, सर यही टॉपिक तो आएगा एग्जाम में, आपने पढ़ाया क्यों नहीं सर, ऐसे कमेंट करने लगते हो आप लोग। नेक्स्ट, अभी यहाँ से इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना। यस, रेक्टेंगुलर फ्रेम वाला आएगा। अभी हमारा टॉपिक क्या है? Motional EMF, motional electro electromotive force. अभी इसमें हम लोग दो टाइप सीखने वाले हैं, एक होगा ट्रांसलेशनल मोशनल ईएमएफ, एक होगा आपका रोटेशनल मोशनल ईएमएफ। ठीक है, ट्रांसलेशनल में अपन सीधा सीधा, ट्रांसलेशनल मतलब लीनियर होता है, सीधा सीधा हम लोग बातें करेंगे और उसका अपन प्रूफ करेंगे। एक मिनट में मैं आपको प्रूफ करके दिखाता हूँ। ये ऑलरेडी है आपके पास, यहाँ पर देख लो। मान लो आपके पास एक फ्रेम है, मान लो आपके पास एक फ्रेम है, ठीक है, उस फ्रेम में तीन पार्ट फिक्स है, उस फ्रेम में तीन पार्ट फिक्स है। ये आपकी मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है, और उसका जो एक पार्ट है वो मूवेबल है, उसका एक पार्ट है जो मूवेबल है। इसकी लेंथ है ये एल, और ये जो लेंथ है ये है एक्स, क्योंकि ये लेंथ क्या हो सकती है, चेंज हो सकती है, क्या हो सकती है, चेंज हो सकती है। अभी ध्यान से सुनना, जो मूवेबल वाली लेंथ है उसको वी वेलोसिटी से अपन खींचेंगे, क्या करेंगे, वी वेलोसिटी से खींचेंगे तो क्या होगा, ईएमएफ इंड्यूस होगा। कैसे सर? देखो मान लो ये इतना था अपना, ये यहाँ पर ये मूवेबल एंड है, यहाँ पर है वो, और यहाँ से दस लाइन जा रही है, दस मैग्नेटिक लाइन जा रही है। जैसे आप इसको खींचोगे तो मैग्नेटिक फ्लक्स बढ़ गए। देखो मान लो यहाँ पर दस थे, अभी जैसे इसको खींचा तो ये बाहर वाले मैग्नेटिक लाइंस भी अंदर आ जाएगी, तो, तो मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो गया। मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो जाएगा तो क्या हो गया, ईएमएफ इंड्यूस होगा। अभी वो ईएमएफ कितना इंड्यूस होगा यही तो बताना है अपने को, कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा यही तो बताना है अपने को। तो कैसे बताएंगे सर, <clears throat> ध्यान से सुनना। ये देखो फॉर्मूला क्या था हमारे पास, E is equals to E is equals to d phi by D T, ये एक फार्मूला है। फ्लक्स निकालने का फार्मूला क्या है, फ्लक्स निकालने का फार्मूला है बी ए, ठीक है, बी ए है कॉस थीटा, क्योंकि एंगल बी और ए के बीच में एंगल क्या है, जीरो डिग्री है, तो वैल्यू क्या बन जाएगी, वन बन जाएगी, ठीक है। अभी वो अज्यूम करके हम लोग यहाँ पर सॉल्व कर रहे हैं। तो फ्लक्स की जगह पे मैं क्या लिख सकता हूँ, बी ए लिख सकता हूँ। अभी यहाँ से कांस्टेंट क्या निकालूँ बाहर, मैं बोलूँ क्या कांस्टेंट निकालूँ बाहर, बी बाहर निकालूँ, क्या बचा, D A upon D T बचा। अभी एरिया कैसे निकालेंगे हम लोग, एरिया कैसे निकालेंगे बताओ, एरिया के एरिया की जगह पे क्या लूँ मैं, एल इंटू एक्स ले लूँ, एल इंटू एक्स ले लूँ, येस और नो। तो यहाँ पर ले लो E is equals to B L into X divided by D T. अभी एल भी क्या है, एल वाला तो कांस्टेंट साइड है तो निकाल लो बाहर, बचा क्या, D X by D T. D X by D T क्या बनेगा आपका, D x by D T क्या बनेगा, वेलोसिटी बन जाएगा भाई, क्योंकि देखो ना डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, displacement upon time, displacement upon time, velocity, समझ में आ रहा है। तो E is equals to B L V, ये आपका बन गया फॉर्मूला, खत्म, इतना सा डेरिवेशन था, very good, B L V हो गया, हो गया सॉल्व। यस, ये आ गया एक मेथड से। अभी आपके बुक में दूसरे मेथड से भी करके दिया है। अभी दूसरे मेथड से करके क्या दिया है, ध्यान से सुनना, ये जो सेकंड वाला डायग्राम है ना, ये दूसरा मेथड है, ठीक है। अब ये दूसरा मेथड कहाँ से लाया सर आपने, ये आप लोग जब magnetic field due to electric current पढ़ोगे ना, तो इसमें एक फार्मूला है कि आपका एक चार्ज के ऊपर कितनी फोर्स लगती है, उस फार्मूला से डिराइव किया है। तो देखो दूसरा मेथड क्या है, देखो वही सेम था, वही है, मैंने यहाँ पर रॉड ले लिया और उसी रॉड को मैंने क्या किया था, खींचा था। Yes, Lorentz force, very good Aman, Lorentz force से अपन निकालेंगे, ठीक है। लॉरेंस फोर्स तो combination of electric force plus magnetic force थी, लेकिन अपन सिर्फ मैग्नेटिक फोर्स लेंगे, ठीक है। जब अपन इसको खींच रहे थे तो इसके जो एंड्स में ना, इसके एंड में ईएमएफ डेवलप हो रहा था। क्या हो रहा था, ईएमएफ डेवलप हो रहा था। अब ये रॉड है तो इसके अंदर बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स होंगे, वो बहुत सारे चार्ज होंगे जो ट्रैवल करेंगे। अगर वो चार्ज ट्रैवल करेंगे तो क्या होगा, उसके अंदर ईएमएफ इंड्यूस होगा, क्योंकि पॉजिटिव पॉजिटिव अलग हो जाएंगे, नेगेटिव नेगेटिव अलग हो जाएंगे, तभी अपने को क्या मिलेगा, ईएमएफ मिलेगा। क्या मिलेगा, ईएमएफ मिलेगा, बराबर है। तो यहाँ पर इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं लॉरेंस वाला formula, F is equals to Q V cross B, ये वाला फार्मूला। यहाँ से क्रॉस प्रोडक्ट हटा दोगे तो क्या बनेगा, वो बनेगा वी बी साइन थीटा।
यस, ये आपका बन गया फोर्स का फॉर्मूला। अभी यहाँ पर क्या कौन काम करेगा, बैटरी काम करेगा। तो बैटरी का वर्क डन अपने को निकालना क्या है, ईएमएफ ना। तो ईएमएफ में फॉर्मूला में क्या जाएगा, वर्क डन अपॉन चार्ज। अभी वर्क डन कैसे निकालते हो, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। अभी डिस्प्लेसमेंट कितना किया था, एक्स किया था ना, डिस्प्लेसमेंट कितना होता है, एक्स डिस्टेंस हो रहा था, तो आप लोग एक्स डिस्टेंस रख के कर लो सॉल्व। देखो यहाँ पर आपको लिख के दिया है, ये देखो एफ बी एल, अरे आप मैंने सॉल्व किया, मैं भी क्या सॉल्व कर रहा हूँ, ये देखो एफ इंटू एल, देखो ये हो गया, मैं पॉइंटर से दिखा दूँ, हाईलाइटर से, हाँ तो ये अपना हो गया। इसके बाद में मैंने क्या किया, वर्क डन का फॉर्मूला लिया, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। फिर उसके बाद में मैंने फोर्स का फॉर्मूला रख दिया इसमें, तो वर्क डन का फॉर्मूला बन गया। अभी इलेक्ट्रिक चार्ज फाइंड आउट करने के लिए फॉर्मूला क्या है, work done upon charge, EMF find out करने का basic formula, work done upon charge, उसमें वर्क डन का फॉर्मूला रखा, नीचे चार्ज चार्ज कैंसिल हो गया, बचा क्या, V B L sine theta. For maximum EMF sine theta की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, वन होनी चाहिए, तो साइन थीटा की वैल्यू वन हो गई, तो अपने पास फॉर्मूला क्या बचा, बी एल वी। सर ये वाला मेथड करना है क्या, कोई भी मेथड कर लो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, कोई भी मेथड कर लो, दोनों से अपने को आंसर सेम मिलेगा। पहले अपने नॉर्मल ये निकाल लिया, इससे ई से E is equals to d phi by d t, एक निकाल लिया अपने लॉरेंस फोर्स से, ठीक है, क्लियर है। जो पढ़ के आए हो उनको क्लियर होगा, जो पढ़ के नहीं आए उनके तो दिमाग के ऊपर से जा रहा था, ठीक है। तो एक मेथड से अपन ने मेथड वन से फॉर्मूला क्लियर वही निकाला, E is equals to B L V, where B is magnetic field, L is length, V is velocity. Second method से भी, लेकिन इस टाइम पे हम लोग ने फोर्स वाला मेथड यूज़ किया। कौन सा मेथड यूज़ किया, फोर्स वाला मेथड यूज़ किया। फोर्स वाले मेथड से भी हम लोग ने सेम फार्मूला डिराइव किया। क्या किया, सेम फार्मूला डिराइव किया। यस, मेथड वन यूज़ करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। <clears throat> आगे देखो यहाँ पर सब लिख के दिए, आप लोग पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नेक्स्ट, अभी आ गया motional EMF in rotating bar. तो जब आपका एक बार रोटेट करेगा, अभी रोटेट करने के लिए क्या होगा, आपका एक पार्ट फिक्स होगा, अभी एक पॉइंट आपका फिक्स होगा, दूसरा पॉइंट आपका मूव करेगा, एक पॉइंट फिक्स रहेगा, दूसरा पॉइंट मूव करेगा। जब दूसरा पॉइंट मूव करेगा एक मैग्नेटिक फील्ड में, तो इसमें क्या होगा, ईएमएफ इंड्यूस होगा। इसके अंदर क्या होगा, ईएमएफ इंड्यूस होगा। अब ये ईएमएफ कितना इंड्यूस होता है जब अपना बार रोटेट करता है एक मैग्नेटिक फील्ड में, वो हमको बताना है, वो हमको बताना है। तो ध्यान से सुनना, क्या कर रहे हैं हम लोग, मैग्नेटिक फील्ड ले ली हम लोगों ने, एक रॉड ले ली जिसकी लेंथ कितनी है, एल है, जिसकी लेंथ कितनी है, एल है। तो what is L, length of the rod. फिर हम लोग ने क्या लिया, एक छोटा सा पार्ट ले लिया, डी आर क्या ले लिया, एक छोटा सा पार्ट ले लिया। डी आर क्या है, एक छोटा सा हिस्सा है डॉट का, और वो डी आर कितना दूर है सेंटर से, आर डिस्टेंस दूर है। वो डी आर कितना दूर है, आर डिस्टेंस दूर है। अभी इसको हम लोग वी वेलोसिटी से घुमा रहे हैं, या फिर ओमेगा से हम लोग क्या कर रहे हैं, उसको घुमा रहे हैं, एंगुलर में घुमा रहे हैं, ठीक है। तो अभी हम लोग से उस छोटे से पार्ट्स को देखते हैं, छोटे से पार्ट को देखेंगे तो वी वेलोसिटी से आगे की तरफ जा रहा है, क्या कर रहा है, वी वेलोसिटी से आगे की तरफ जा रहा है।
सेकेंड मेथड में how D O B we got, वो नहीं समझा, plus minus D O B क्या नहीं समझा भाई? क्रॉस प्रोडक्ट में प्लस माइनस नहीं समझा, है ही नहीं प्लस माइनस। रुपेश क्या बोल रहे हो, मेरे को आपका क्वेश्चन नहीं समझा। चलो तो सेकेंड पार्ट में देखो, अभी देखो सेम चीज़, अभी हम लोग इस छोटे से पार्ट की पहले स्टडी करेंगे कि इस छोटे से पार्ट में कितना ईएमएफ इंड्यूस होता है, फिर बाद में हम लोग इंटीग्रेशन लगा के पूरे पार्ट का ईएमएफ कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अभी देखो मैंने फिर से करके रखा है, टेंशन ही खत्म। देखो क्या करेंगे हम लोग, तो सबसे पहली बात हम लोग को छोटे से पार्ट में did D I D, क्या डी आई डी बोल रहे हो भाई, नहीं समझा भाई, क्वेश्चन नहीं समझा। देखो हम लोग ने जो पहले फार्मूला यूज़ किया था वो फार्मूला ही हम लोग ने उठाया। फार्मूला क्या था? फार्मूला था E is equals to B L V. Formula क्या था? E is equals to B L V formula था। अभी देखो, अभी मैंने क्या बोला, उस छोटे से पार्ट के में ईएमएफ कितना इंड्यूस हुआ, उस छोटे से पार्ट में ईएमएफ कितना इंड्यूस होगा, छोटा सा पार्ट है तो छोटा सा ईएमएफ इंड्यूस होगा। तो छोटा सा ईएमएफ के लिए मैं क्या लिखूंगा, डी लिखूंगा। मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट है, वी वेलोसिटी से आप उसको मूव कर रहे हो, और पार्ट की साइज क्या थी, डी आर थी। अभी मुझे क्या चाहिए, कंप्लीट पूरे रॉड में चाहिए, तो मैंने क्या कर दिया, कंप्लीट पूरे रॉड में चाहिए तो मैंने क्या कर दिया, कंप्लीट पूरे रॉड के लिए मैंने यहाँ पर इंटीग्रेशन लगा दिया। अभी इंटीग्रेशन जीरो से लेके ई तक, ई यहाँ पर ई आ जाएगा। यहाँ पर इंटीग्रेशन लगाते टाइम अपन क्या यूज़ करेंगे, इंटीग्रेशन कहाँ से कहाँ लगाना है, जीरो से लेके एल तक, जीरो से लेके एल तक। रॉड जहाँ से स्टार्ट हो रही है और रॉड कितनी बड़ी है, तो मैंने पहले ही बोल दिया एल क्या है आपका, लेंथ ऑफ द रॉड. अभी यहाँ पर ध्यान से देखना, अभी इंटीग्रेशन में ये v हटाना है अपने को, तो v का फॉर्मूला क्या है, v की जगह पर रख सकते हैं ओमेगा आर, v की जगह पर रख सकते हैं ओमेगा आर, ये रिलेशन आपको पता होगा, मैंने यहाँ पर उठा के रख दिया। अभी B is magnetic field constant है, बाहर आ गया, ओमेगा एंगुलर है अपने पास, बाहर आ गया, सेम है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बचा क्या, आर डी आर। तो यहाँ पर अपने पास फार्मूला इंटीग्रेशन का x raise to n d x is equals to x raise to n plus one divide by n plus one. तो यहाँ पर आर की वैल्यू क्या है, आर के ऊपर क्या है, आर के ऊपर कुछ नहीं है मतलब वन है, तो r raise to one divided by कुछ नहीं है, तो फॉर्मूला में रखो one plus one divide by one plus one, तो कितना हो जाएगा आर स्क्वायर बाय टू। अभी आर स्क्वायर बाय टू और लिमिट क्या है, लिमिट है जीरो से लेके एल तक, upper limit minus lower limit रखोगे तो आपको फॉर्मूला क्या मिलेगा, फॉर्मूला क्या मिलेगा, E is equals to half. अभी सर ये हाफ कहाँ से आया, देख ध्यान से देख, ये हो गया आपका zero, zero square upon two zero होगा, जीरो का square zero, zero upon two zero, बचा क्या एल स्क्वायर बाई टू। अभी ये अपॉन टू है ना जो एल स्क्वायर बाई टू, इस बाई टू को मैंने बाहर ले लिया तो वन बाई टू बन गया, one by two B omega L square. तो इतना आपका ई एम एफ इंड्यूस होगा जब आपका एक बार रोटेट होगा एक मैग्नेटिक फील्ड में, समझा। तो ये हो गया अपने लीनियर में, ट्रांसलेशनल में, और ये हो गया अपना रोटेशनल में, ये हो गया अपना रोटेशनल में, समझा। यस और no, clear, got it, very good. तो अभी तक हम लोग क्या कर रहे थे, ध्यान से सुनना, अभी तक हम लोग क्या कर रहे थे, अभी तक हम लोगों ने मैग्नेटिक फील्ड को फिक्स रखा था। क्या कहता, मैग्नेटिक फील्ड को फिक्स किया था, और चेंज क्या कर रहे थे अपन, कॉइल को मूव कर रहे थे। क्या कर रहे थे, कॉइल को, कॉइल को क्या कर रहे थे, रॉड को, कॉइल को मूव कर रहे थे, ठीक है। उन सबको हम लोग मूव कर रहे थे और उसको मूव करने के टाइम पे कितना ई एम एफ इंड्यूस हुआ था वो कर रहे थे। अब ये टॉपिक डिलीटेड था पिछली बार, ध्यान से सुनना मैं क्या एक्सप्लेन कर रहा हूँ, पंद्रह बीस मिनट जाएगा इस टॉपिक को एक्सप्लेन करने के लिए। तो अभी टॉपिक क्या है, induce EMF in a stationary coil. अभी कॉइल स्टेशनरी होगा in a changing magnetic field, इसके अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो चेंज होगा बार बार, क्या होगा वो चेंज होगा, और जो मैग्नेटिक फील्ड ये है कॉइल है वो क्या रहेगी, जगह पे रहेगी। मैग्नेटिक फील्ड ऐसे रहेगी, मैग्नेट जाएगा, मैग्नेट ऐसा अंदर जाएगा बाहर आएगा, अंदर जाएगा बाहर आएगा, वो अपना काम करते रहेगा, वो अपना काम करते रहेगा। तब इसका कंस्ट्रक्शन देखो कैसे है इसका कंस्ट्रक्शन। सबसे पहले इसका कंस्ट्रक्शन देखो ऐसे दिखता है। क्या किया अपन ने, एक सेमी सर्कुलर पार्ट लिया है, मैं इसको अलग से बना के दिखा देता हूँ। यहाँ पर, यहाँ पर अपन ऐसे सेमी सर्कुलर पार्ट लेंगे, ठीक है। यहाँ पर अब और हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर मैंने कॉइल को रख दिया है, ये कॉइल फिक्स है, इस कॉइल से आगे भी बहुत सारा सर्किट है लेकिन अभी के लिए हम लोग इतना ही रख रहे हैं। यहाँ पर एक मैग्नेट माउंट है, क्या यहाँ पर एक मैग्नेट माउंट है, ये मैग्नेट है। सीसो देखा ना, सीसो ऐसा ऐसा जाता है ना, ऐसा ऐसा जुब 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 जुब, ठीक है। यहाँ पर दो वेट रखे हैं, क्या रखे हैं, दो वेट रखे हैं, मास एम वन और एम टू। अभी होगा क्या, ध्यान से सुनना, ये है अपना मैग्नेट, ये है अपना मैग्नेट, ये है अपनी कॉइल, ये है अपनी कॉइल। अभी ध्यान से देखो होगा क्या, इसको मैं दो तीन स्टेप में आपको समझाता हूँ। एक कॉइल यहाँ पर, तो मैग्नेट यहाँ से यहाँ आएगा, मैग्नेट यहाँ पर मान लेते हैं नॉर्थ है, यहाँ पर साउथ है, तो जब नॉर्थ होगा तो मैग्नेटिक फील्ड ऐसे लेके आएगा वो। सेकेंड केस में क्या होगा, सेकेंड केस में क्या होगा, सेकेंड केस में मैग्नेट उसके नज़दीक आ जाएगा, जैसे मैग्नेट उसके नज़दीक आ जाएगा क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड इसके अंदर जाएगा। जब मैग्नेटिक फील्ड इसके अंदर जाएगा तो क्या होगा, तो क्या होगा, यहाँ पर फ्लक्स इंड्यूस होगा, फ्लक्स इंड्यूस होगा मतलब करंट इंड्यूस होगा, मतलब हमें यहाँ पर कुछ ईएमएफ मिलेगा। जब ये मैग्नेट जब इसके अंदर जाना चालू करेगा तो अपने को ईएमएफ कुछ इंड्यूस होते हुए दिखेगा। जब इसके अंदर अपना पूरा कंप्लीट मैग्नेट चला गया, जब इसके अंदर अपना कंप्लीट मैग्नेट चला गया तो कुछ नहीं होगा, ठीक है, कुछ नहीं होगा। क्यों? क्योंकि एक बार जब उसकी पूरी मैग्नेटिक फील्ड अंदर, मैग्नेट अंदर घुस गया, एंटर कर गया, तो मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगी क्या? नहीं होगी। अगर एक मैग्नेट ने 100 मैग्नेटिक फील्ड निकाली थी और वो 100 मैग्नेटिक फील्ड मैग्नेट कॉइल के अंदर घुस गई, तो उसके बाद जब तक वो मैग्नेट अंदर रहेगा कॉइल के अंदर, तब तक अपने पास कोई भी ईएमएफ इंड्यूस नहीं होगा। अब इंड्यूस कब होगा? अब इंड्यूस कब होगा? जब आपका मैग्नेट में से मैग्नेट बाहर निकलेगा कॉइल से, जब मैग्नेट से बाहर निकलेगा कॉइल, ठीक है, कॉइल मैं बोल रहा हूँ, कॉइल से मैग्नेट बाहर निकलेगा। जैसे ही मैग्नेट बाहर निकला, तो जब बाहर निकलेगा तो अभी मैग्नेटिक फील्ड क्या होगी, कम होगी, कम होगी, कम होगी। जैसे मैग्नेटिक फील्ड कम होगी फिर से क्या होगा, ईएमएफ इंड्यूस होगा। तो समझ में आ रहा है, at the time of entry EMF induce होगा, जब उसके अंदर होगा तो ईएमएफ इंड्यूस नहीं होगा, जब बाहर निकलेगा तो ईएमएफ इंड्यूस होगा। बोलो क्लियर है? ठीक है। फिर यहाँ पर कुछ एंगल एंगल की भी बात कर ली है, ठीक है, यहाँ पर कुछ मीन पोजीशन ले ली, या एंगल ले लिया, थीटा वीटा ले लिया है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। मोटा मोटा समझ में आ गया, यस और नो? जब स्टार्टिंग में क्या होगा, एंटर करते टाइम आपकी मैग्नेटिक फील्ड बढ़ेगी, फिर उसके बाद में जब मैग्नेट अंदर रहेगा तो मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट रहेगी, और फिर जैसे बाहर निकलेगा तो मैग्नेटिक फील्ड फिर डिक्रीज होगी। तो ये आपका पहला ग्राफ बन गया, ये देखो ये आपका पहला ग्राफ बन गया, magnetic field versus time, magnetic field versus time. तो इनिशियली जब आपका मैग्नेट अंदर जा रहा था, किस कॉइल के अंदर जा रहा था, तो जैसे वो नज़दीक आ रहा था तो मैग्नेटिक फील्ड राइज होना चालू कर दिया, एक पॉइंट पे आके रुक गया। उसके बाद में जैसे ही वो अंदर घुस गया, मैग्नेटिक फील्ड चेंज ही नहीं हो रही है ना, 100 की 100 मैग्नेटिक फील्ड अंदर ही है, तो मैग्नेटिक फील्ड क्या थी, कांस्टेंट थी, और इस टाइम पे कोई भी ईएमएफ इंड्यूस नहीं हुआ था। तो जैसे कांस्टेंट थी और जैसे मैग्नेट कॉइल्स बाहर निकली तो क्या हुआ, मैग्नेटिक फील्ड डिक्रीज होने लगी और फिर से ईएमएफ इंड्यूस हुआ, फिर से ईएमएफ इंड्यूस हुआ। क्लियर हुआ? पहला डायग्राम क्लियर हुआ? यस। तो मैग्नेट जब अंदर जा रहा है तो ईएमएफ इंड्यूस होगा, और मैग्नेट जब बाहर निकल रहा है तो ईएमएफ इंड्यूस होगा। जब मैग्नेट कॉइल के अंदर रहेगा तो ईएमएफ इंड्यूस होगा कि नहीं होगा, बताओ मुझे, होगा कि नहीं होगा? अब मुझे समझ में आएगा कि आपको समझा है कि नहीं समझा है, बोलो जल्दी। वेरी गुड, अमन ने सही आंसर दिया, शुभम ने सही दिया, मनिक ने आंसर गलत दिया, रुपेश ने सही दिया, वेरी गुड। ठीक है, तो पहला ग्राफ समझ में आ गया, ये डायग्राम समझ में आ गया, ये समझ में आ गया, वेरी गुड। अभी यहाँ पर ये पिवोटेड मतलब इसको लटका के रखा है, ऐसे इसको लटका के रखा है और ये ऐसा सीसो कर रहा है, ऐसे ये जूम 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 लटक रहा है। क्लियर है? Yes, very good. TMT sports very good. अभी देखो, अभी ये सर्किट है ना आगे कंप्लीट किया गया। अभी होगा क्या, मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया था, जब मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा तब ही आपका ईएमएफ इंड्यूस होगा। तो मैग्नेटिक फ्लक्स कहाँ कहाँ चेंज हुआ भैया, कहाँ कहाँ चेंज हुआ? T1 और T2 पे चेंज हुआ, हाँ ना बोलो। तो ईएमएफ भी कहाँ कहाँ बनेगा, ईएमएफ भी कहाँ कहाँ बनेगा? T1 पे और T2 पे ही बनेगा। यस और नो, यस और नो। यहाँ से ऐसा डॉटेड लाइन लेके आ जाओ, यहाँ से अपना डॉटेड लाइन लेके आ जाओ और अपना ईएमएफ प्लॉट करो। मैक्सिमम ये ई नॉट और ये माइनस ई नॉट क्या है आपका, मैक्सिमम एम्पलीट्यूड। समझा? यस और नो। अभी सर ये सर्किट क्यों बनाया है? This circuit is used for the measurement of induced EMF. अभी ये अगर आप लोग ने थोड़ा सा सेमीकंडक्टर पढ़ा होगा तो वहाँ पर आप लोग ने हाफ वेव रेक्टिफायर पढ़ा होगा। क्या पढ़ा होगा? Half wave rectifier. तो उसमें भी अपन एक डायोड यूज़ करते हैं, ठीक है। अभी डायोड क्या करता है, जब इसमें से करंट इंड्यूस होता है और यहाँ से यहाँ करंट फ्लो करता है तो ये बन जाएगा पॉजिटिव डायरेक्शन, ये बन जाएगा नेगेटिव डायरेक्शन। जैसे ये पॉजिटिव नेगेटिव बन जाता है तो ये क्या बन जाता है, फॉरवर्ड बायस बन जाता है। जैसे ये फॉरवर्ड बायस बनेगा तो इसके अंदर से करंट फ्लो करेगा, करंट फ्लो करेगा तो यहाँ पर क्या होगा, कैपेसिटर में अपना चार्ज स्टोर होगा। पहली बार में पूरा कंप्लीटली स्टोर हो जाएगा क्या? नहीं होगा सर शायद, तो कुछ ना कुछ यहाँ पर चार्ज स्टोर हो जाएगा और ये अपना सर्किट यहाँ पे फिर से कंप्लीट हो जाएगा। फिर जैसे ही यहाँ पर करंट का डायरेक्शन रिवर्स होगा तो ये क्या हो जाएगा, रिवर्स बायस हो जाएगा। जैसे ये रिवर्स बायस होगा कुछ नहीं होगा। फिर से जैसे अपना करंट चालू होगा फिर से क्या होगा, ये फॉरवर्ड बायस हो जाएगा और अपना ये चार्ज हो गया, जितना ये चार्ज होगा उतना अपने को यहाँ पर वोल्ट मीटर में वो दिखेगा। क्लियर है? यस सर। ये फिल्टर वाला सर्किट है क्या? फिल्टर नहीं, half wave rectifier, half wave rectifier. Filter वाले में ये हो गया अपना रेक्टिफायर, और रेक्टिफायर के इसमें अपन ने एक फिल्टर लगाया था। अपन में उसमें उसमें अपन ने क्या किया था, एसी कंपोनेंट को ब्लॉक किया था। Yes, it only conducts in positive half cycle. Yes, positive बोलो या फिर कोई एक ही।
चार्ज स्टोर करने के लिए। एक बार उसके पास चार्ज स्टोर हो गया तो अपने को पता है कैपेसिटर में एनर्जी कितनी स्टोर होती है, कौन से फॉर्म में होती है, इलेक्ट्रिकल फॉर्म में होती है, इलेक्ट्रिकल फील्ड के फॉर्म में, तो अपन उसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, बाद में उसको यूज़ कर सकते हैं अपन। इसे मेजर करने के लिए कि कितना ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है। यस, बहुत बढ़िया। अब इसका डेरिवेशन देख ले, डायग्राम समझ में आ गया, डेरिवेशन देख ले अभी। यस, तो देखो EMF d phi by D T, ये अपना पहला कहानी हो गया, अपना ये पहला कहानी हो गया। यस, अभी देखो क्या किया गया है, अभी अलग अलग एंगल पे, यहाँ पर ऐसा अलग अलग एंगल बन रहा था मैग्नेट के बीच में और कॉइल के बीच में अलग अलग एंगल बन रहा था। अभी जैसे वो अप्रोच करेगा तो एंगल चेंज हो रहा था, जैसे ही वो अप्रोच करेगा तो क्या हो रहा था, एंगल चेंज हो रहा था, और जब एंगल चेंज हो रहा था तो क्या हो रहा था भैया, कहानी चेंज हो रही थी। तो ये एंगल यहाँ पर अपने को लाना है इस इसके पिक्चर में। तो क्या करेंगे, इस इक्वेशन में हम लोग न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में क्या करेंगे, डी थीटा से मल्टीप्लाई करेंगे। क्या करेंगे, डी थीटा से मल्टीप्लाई करेंगे। तो अपने पास एक इक्वेशन आ जाएगा d phi by D T और एक इक्वेशन आ जाएगा d theta upon D T. अभी यहाँ पर अपने को इस पर फोकस करना है, d theta upon D T पे। क्या करना है, d theta upon D T पे, इस पर अपने को ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है, इस पर अपने को ज़्यादा फोकस नहीं करना है। ये अपने को क्या बता रहा है, rate of change of magnetic flux with angle. Angle angle जैसे जैसे चेंज हो रहा है वैसे वैसे आपका मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है, ये कहानी बता रहा है बस। और ये क्या बता रहा है अपने को कि एंगल चेंज हो रहा है with respect to time, angle change हो रहा है विथ रिस्पेक्ट टू टाइम। अभी एंगल जब चेंज होता है विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, तो हम लोग ऑसिलेशन में एक ये पढ़े थे, इक्वेशन बनाना पड़े थे। तो इक्वेशन कैसे बनता है, इक्वेशन बनता है डी थीटा मतलब peak value into sine omega T. ये फॉर्मूला सबको आता है बनाने, ये फॉर्मूला सबको आता है बनाने, हाँ ना बोलो, यस नो, यस नो बोलो। अभी ध्यान से देखना, अभी ये अपना नॉर्मल इक्वेशन बनाते हैं अपन, ऑसिलेशन का इक्वेशन बनाते हैं, बेसिक इक्वेशन है, आपको आता होगा। जैसे हम लोग लिखते हैं ना A is equals to A naught sine omega T, या फिर लिखते हो Y is equals to Y naught sine omega T, या फिर X is equals to X naught sine omega T लिखते हो, ठीक है। ये अपन ने ऐसे नॉर्मल इक्वेशन बनाया है, ओके। अगर ऑसिलेशन पढ़ा होगा तो आपको समझ में आ गया होगा, नहीं पढ़ा होगा तो याद कर लो। अभी यहाँ पर जो आपका ओमेगा है, क्या उस ओमेगा को अपन चेंज कर सकते हैं? यस सर, चेंज कर सकते हैं। तो उसको मैं क्या लिख दूंगा, उसको मैं लिख दूंगा two pi N into T. अभी आपके बुक में यहाँ पर ये न्यू यूज़ किया है, तो व्हाट इज़ न्यू, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ न्यू इज़ फ्रीक्वेंसी, frequency, nu is frequency. अभी देखो, अभी ये फॉर्मूला को थोड़ा सा और अपन ये करेंगे, इलेबोरेट करेंगे। What is frequency? Time period और फ्रीक्वेंसी का रिलेशन क्या है? One upon T. Time period और फ्रीक्वेंसी का रिलेशन क्या है? One upon T. तो इक्वेशन क्या बन जाएगा? साइन टू पाई, न्यू की जगह पे अपन लिखेंगे one upon T into T. तो थीटा का इक्वेशन क्या मिला? थीटा का इक्वेशन मिला theta naught sine two pi upon T into small T. इतना समझ में आ गया? अभी इसको उठा के इस फॉर्मूला में रखो, इस फॉर्मूला में रखो। अभी इस फॉर्मूला में रखने से पहले अपन उसका डिफ्रेंसिएशन कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं? डिफ्रेंसिएशन कर लेते हैं। तो डिफ्रेंसिएशन जब करेंगे तो क्या आएगा बताओ? D theta sine two T upon T in divided by D theta. अभी बताओ इंटीग्रेशन करते टाइम क्या क्या देखोगे? सबसे पहले थीटा नॉट निकल गया बाहर। Differentiation of sine omega T क्या आएगा भैया? क्या आएगा? Cos omega T, cos omega T into omega, into omega. Actually में है तो ये ओमेगा ही ना, टू पाई न्यू या फिर टू पाई अपॉन टी है तो ओमेगा ही ना, है तो ओमेगा ही। तो आपको डिफ्रेंसिएशन करने आता है ना चेन रूल के हिसाब से कि टी के साथ ओमेगा भी था तो ओमेगा क्या होगा? मल्टीप्लाई होगा। तो अभी बताओ क्या क्या बचा। देखो यहाँ पर सब लिख के दिया है, यहाँ पर सब कुछ करके दिया है। अभी क्या करेंगे अपन, मल्टीप्लाई कर लो, आगे ले लेते हैं यहाँ पर इसको। तो two pi theta naught upon T cos two pi upon T into small T. Clear है? अभी अपने को अगर मैक्सिमम वैल्यू चाहिए, अगर अभी अपन को मैक्सिमम वैल्यू चाहिए तो ये कॉस का कौन सा एंगल बनना चाहिए? कॉस का कौन सा एंगल बनना चाहिए फॉर मैक्सिमम वैल्यू? बोलो भाई, कॉस के कौन से एंगल पे आपको मैक्सिमम वैल्यू मिलेगा? ठीक है, तो जब ये कॉस की वैल्यू, ये एंगल जीरो होगा तभी अपने को क्या मिलेगा? मैक्सिमम वैल्यू मिलेगा। तो मैक्सिमम वैल्यू के लिए इसको क्या कर लेते हैं? जीरो कर देते हैं। कॉस जीरो की वैल्यू कितनी होती है? वन होती है। तो बचा क्या अपने पास? बचा क्या अपने पास? यहाँ पर लिख देता है cos two pi upon T into T is equal to one. कैसे हुआ सर? क्योंकि ये वैल्यू क्या हो गई? ये वैल्यू हो गई जीरो के बराबर, जीरो डिग्री के बराबर for maximum value, for maximum value, for maximum value. तो अपने पास बचा क्या? अपने पास बचा d theta upon d T is equals to theta naught two pi upon T. इतना ही बचा? यस यस सर, इतना ही बचा। अभी इसको उठा के अपने पहले वाले इक्वेशन में लेके चलो। E is equals to d phi by d theta into d theta upon d T. अभी इसका ज़्यादा रोल प्ले नहीं होता है, इसका ज़्यादा रोल प्ले नहीं होता है, जो मेन रोल है वो इसका प्ले होता है।
ठीक है। तो अभी अपन इसको यहाँ पर रख लेते हैं, तो अभी अपन इसको यहाँ पर रख लेते हैं। तो अपने को यहाँ पर पता चल गया कि ये अपने पास मैक्सिमम वैल्यू यहाँ से मिलेगा और इसको उठा के यहाँ पर रख देंगे तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा अपना, फॉर्मूला बन जाएगा अपना d theta two pi T. इस एंगल पे, इस कहानी पे अपने को मैक्सिमम ईएमएफ मिलेगा। कब? जब अपना कॉइल स्टेशनरी होगा एंड मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगा। समझा? वेयर यहाँ पर लिख के दिया है वेयर, अभी देखो यहाँ पर ई नॉट आ गया है, ई नॉट मैक्सिमम ईएमएफ को अपन ई नॉट भी बोलते हैं, नॉट जहाँ पर आ गया वो मैक्सिमम होता है। तो ई नॉट बोलो, थीटा नॉट बोलो, this are the peak values, this are the peak values. T क्या है यहाँ पर? टाइम ड्यूरेशन, टाइम पीरियड, और थीटा नॉट क्या है, वो अपना पूरा एंगल बन जाएगा। ठीक है, तो ये अपने को कहानी मिल गई, ये अपने को क्या मिल गई, कहानी मिल गई। अभी ये जो वैल्यू है ना, ये, ये अप्रोक्सीमेटली जीरो के बराबर होती है। यहाँ पर आप पढ़ सकते हो, यहाँ पर देखो, यहाँ पर लिख के दिया है the first term depends on the geometry of the magnet and the coil. At theta is equals to zero the mean position we have maximum flux, but we are interested in d phi by d theta which is actually zero at zero degree. ठीक है, second term d theta by dt can be deducted from the oscillation equation. ठीक है, तो जो पहला टर्म है उसको अपने को ज़्यादा उंगली नहीं करना है, जो बाद वाला टर्म है उसमें अपन ज़्यादा इंटरेस्टेड है, उसमें अपन ज़्यादा इंटरेस्टेड है, वहाँ पर अपने को मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी। ओके, हाँ ना बोलो कुछ। तो ये अपना कंप्लीट फार्मूला है, ये अपना कंप्लीट फार्मूला है। यस, कितने लोगों को नहीं समझा? जो बड़ा टी है that is time period, complete time period. जो छोटा टी है वो अपने को बता रहा है कि इस इंस्टेंट पे क्या हो रहा है, उस इंस्टेंट पे क्या हो रहा है। Initially time t small t is equals to zero था, समझ में आ रहा है? नाइन्टी बाई टू सेवेंटी, उप्स, चलो ठीक है, डिफरेंस बिटवीन बता दिया मैंने, चलो बहुत बढ़िया। बोलो एसी करंट करवा दो, नेक्स्ट अपन वही लेंगे, ठीक है। एसी सर्किट लूंगा मैं, टेंशन मत लो। अब आ गया आपका जनरेटर, एसी जनरेटर, ठीक है। इसको पाँच मिनट में ख़त्म करेंगे, आप लोगों ने बचपन से इसको पढ़ा है। तो एसी जनरेटर क्या होता है सही है भैया? एसी जनरेटर, जनरेटर क्या होता है? जनरेटर दो टाइप के होते हैं, एसी जनरेटर होता है और डीसी जनरेटर भी होता है। अभी एसी जनरेटर, अभी एसी जनरेटर क्या होता है? It converts mechanical energy into electrical energy. बात खत्म, बात खत्म, ठीक है। ये समन नहीं पूछा है, लेकिन भाई इस साल अपन कुछ भी नहीं बोल सकते, पूछ लिया तो क्या कर लेगा, क्या करेगा पूछ लिया तो। तो कम से कम थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए ना। तो चार डायग्राम बना दोगे ना तो भी आपको कुछ ना कुछ मार्क्स मिल जाएगा, क्योंकि डायग्राम के बेस पे आप लोग कहानी लिखोगे। और इजी था ना रे, इजी था ना, क्या हार्ड था? E is equals to d phi by d t, उसमें ऊपर नीचे डी थीटा से मल्टीप्लाई कर दो, थीटा का इक्वेशन बना दो, theta naught sine omega t, omega की वैल्यू कितनी होती है two pi upon T, differentiate कर दो, हो गया खत्म। इतना तो इजी था। यस। अब यहाँ पर इसका कंस्ट्रक्शन देख लो, दसवीं से पढ़ा है। एक अगर आपको अल्टरनेट जनरेटर बनाना है आपके घर पे तो आपको क्या क्या लगेगा? आपको लगेगा, आपको लगेगा दो परमानेंट हॉर्स शू मैग्नेट्स। क्या लगेगा आपको? एक परमानेंट हॉर्स शू मैग्नेट, ठीक है। फिर आपको लगेगा एक कॉइल। अभी उस कॉइल को घुमाना है आपको, बाय एनी मीन्स उस कॉइल को घुमाना है। जब उस कॉइल को घुमाओगे तो उस कॉइल में क्या प्रोड्यूस होगा? करंट प्रोड्यूस होगा। अभी उस करंट को अपन को क्या करना है? बाहर लेना है। तो उस करंट को बाहर लेने के लिए हम लोग यहाँ पर ये स्लिप रिंग्स लगाते हैं। क्या लगाते हैं? ये स्लिप रिंग्स लगाते हैं। इस स्लिप रिंग से हम लोग कनेक्ट करते हैं इस कार्बन ब्रशेस को। किसको कनेक्ट करते हैं? कार्बन ब्रशेस को कनेक्ट करते हैं। इन कार्बन ब्रशेस के थ्रू हम लोग जो भी एनर्जी यहाँ पर प्रोड्यूस होती है कॉइल के अंदर, वो हम लोग बाहर आउटपुट लेते हैं, वो हम लोग बाहर आउटपुट लेते हैं। यस, बोलो बोलो फटाफट, यस और नो। समझा? देखो दो मैग्नेट, मैग्नेट के बीच में अपने पास क्या होगा? कॉइल होगा। अब इस कॉइल को घुमाओगे, कॉइल को कैसे भी घुमाओ आपकी मर्जी है, वो कॉइल घूमनी चाहिए। जब कॉइल घूमेगी तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड कट होगी, मैग्नेटिक फील्ड कट होगी तो उसके अंदर करंट प्रोड्यूस होगा। जब करंट प्रोड्यूस होगा तो करंट निकालने के लिए तो कुछ चाहिए, क्योंकि प्रोड्यूस होगा तो क्या करेंगे उसका, तो करंट को निकालेंगे कैसे? इन स्लिप रिंग के थ्रू निकालेंगे। अभी इन स्लिप रिंग्स पे क्या लगा होता है, ये गोल गोल घूमती है रिंग के साथ।
तो उसके थ्रू अपन करंट को बाहर निकालते हैं with the help of carbon brushes. Carbon brushes से क्या करते हैं, ऐसे लगे होते हैं ब्रशेस के ऐसे, वो करंट को क्या करते हैं, एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं और बाहर अपने सर्किट में अपने को यहाँ पर सप्लाई मिल जाता है। क्या मिल जाता है अपने को, सप्लाई मिल जाता है। ये टॉर्क, टॉर्क की वजह से तो आप लोग का कॉइल घूम रहा है, घुमा रहे हो ना, उसी की वजह से घुमा रहे हो। यस, अभी इसका डेरिवेशन देख लो। डेरिवेशन क्या बोलता है सर, फ्लक्स निकाल लो, बी ए कॉस थीटा। अभी थीटा किसके बराबर होता है, तुम सबको पता है, theta is equals to omega T के बराबर होता है, ठीक है। जैसे आ, क्या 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 बोल रहा था मैं, जैसे जैसे S is equals to V T के बराबर होता है, वैसे theta is equals to omega T के बराबर होता है। अभी तो आप लोग ने पहला चैप्टर पढ़ ही लिया होगा। S displacement, theta, V omega, बात खत्म, ठीक है। अभी यहाँ पर अपन ने क्या किया, हमारे पास ये इक्वेशन मिल गया B A cos omega T. अभी हम लोग बात कर रहे हैं for N number of turns, for N number of turns, N number of turns. अभी एन नंबर ऑफ टर्न्स के लिए क्या बन जाएगा sir, flux is equals to N B A cos theta मतलब ओमेगा टी। तो यहाँ पर अपने पास इक्वेशन आ गया। अभी इस इक्वेशन को पकड़ के क्या करेंगे अपन, टाइम पास करते हैं sir. M C G moving coil galvanometer और जनरेटर का कंस्ट्रक्शन में क्या डिफरेंस है, ओनली स्प्रिंग एंड कॉइल। देखो जनरेटर और मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर दोनों अलग अलग है भैया, दोनों अलग अलग है, दोनों अलग अलग है, ठीक है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। तो इतना हमें फ्लक्स मिल गया, सबसे पहली बात फ्लक्स कैलकुलेट कर लिया। अभी क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे, D E is equals to D phi by D T. क्या करेंगे, D phi by D T, बोलो क्या आएगा, बोलो। अभी एक्चुअल में फॉर्मूला क्या है, minus D phi by D T, तो कर लेते minus D phi by D T. Phi का फॉर्मूला क्या है, N B A cos omega T. बोलो क्या क्या बाहर आ जाएगा, एन बाहर आ जाएगा, बी बाहर आ जाएगा, ए आ जाएगा। Differentiation of cos, minus sign आता है शायद से, बताओ हाँ ना, हाँ ना, minus sine omega T into omega. अब ये माइनस बाहर साइन आ जाएगा तो प्लस हो जाएगा, N B A omega sine omega T. Yes yes, ये आपका फॉर्मूला कुछ बन रहा है क्या? देखो माइनस ले लिया है, ओमेगा रख दिया है, माइनस माइनस गायब कैसे हो गया, क्योंकि differentiation of cos omega T is minus sine omega T, ठीक है। अभी साइन ओमेगा टी की वैल्यू कब कब होगी मैक्सिमम, प्लस माइनस वन पे मैक्सिमम और मिनिमम होगी। तो अपने को फाइनल फार्मूला क्या मिल गया, फाइनल फार्मूला अपने को मिल गया N B A omega plus minus.
Number of turns, magnetic field, area और कितनी स्पीड में घूम रहा है। वेरी गुड रुपेश, यस। और ये आपकी वेव बनती है ऐसे। अभी सर ये इक्वेशन कैसा है, अभी तो समझ गया होगा। देखो ये इक्वेशन था हमारे पास N B A omega sine omega T. अभी ओमेगा टी मैक्सिमम कब होगा, मैक्सिमम होगा प्लस माइनस वन पे। तो मैक्सिमम जब होगा तो हम लोग क्या बोलेंगे, it is E naught. E naught मतलब मैक्सिमम ई एम एफ। तो ई नॉट की वैल्यू ये बन गई। अगर ई नॉट की वैल्यू मैं यहाँ पर रख दूँ तो क्या बनेगा, E is equals to E naught sine omega T. हा हा हा। अभी यहाँ पर इसको और ओमेगा का मतलब क्या होता है, टू पाई एफ होता है, वो भी आप लोग लिख सकते हो, वो भी आप लोग लिख सकते हो। क्लियर है, डेरिवेशन समझ में आ गया, ठीक है। अभी मैं आपको सिर्फ एक होमवर्क दे रहा हूँ, ये आप लोग रीड करके भी समझ जाओगे, ठीक है। Back EMF and back torque क्या होता है, क्या यूजफुल होता है, बैक ईएमएफ कैसे प्रोड्यूस होता है, निग्लेजिबल होता है नहीं होता है, बैक टॉर्क क्या होता है, यूजफुल होता है कि नहीं होता है। बस ये छोटा सा है, दो पैराग्राफ का, आपको इसको रीड करके, ठीक है, समझ लेना है। ओके, प्लीज़ इतना कर लेना। अरे ये मैं रीड नहीं करने वाला, बहुत टाइम वेस्ट होगा और आधे लोग को समझेगा आधे लोग को नहीं समझेगा, तो मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, ये आपके लिए मैं छोड़ रहा हूँ। अब पढ़ते हैं अपन इंडक्शन एंड एनर्जी ट्रांसफ़र पे। किस पे टॉपिक है अपना ये, इंडक्शन एंड एनर्जी ट्रांसफ़र। अभी देखो होता क्या है, एक मैग्नेटिक फील्ड है, उस मैग्नेटिक फील्ड में हम लोग ने एक रेक्टेंगुलर शेप का ये रख दिया है। क्या रख दिया, एक रेक्टेंगुलर शेप का स्ट्रक्चर रख दिया है और उसको हम लोग मूव कर रहे हैं। एक रेक्टेंगुलर शेप का स्ट्रक्चर रख दिया, उसको हम लोग मूव कर रहे हैं। जब उसको हम लोग मूव करेंगे एक मैग्नेटिक फील्ड में से, तो क्या होगा, उस उसके अंदर ईएमएफ इंड्यूस होगा, करंट प्रोड्यूस होगा। जब उसको हम लोग खींच रहे हैं तो वी वेलोसिटी हम लोग क्या कर रहे हैं, उसको खींच रहे हैं, तो अपोजिट में एक फोर्स तैयार होगा, वाई इट इज अवे. वो ऐसा ग्राफ प्लॉट किया जाता है। अभी ये आपको पिक्चर बताया जा रहा है कि क्या क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड कैसे कैसे डायरेक्शन चेंज करता है। एक्चुअली में आप लोग डायग्राम ऐसे ही बनाते हो। आपका साइन का वैल्यू कब होता है, साइन का वैल्यू मैक्सिमम कब होता है, मैक्सिमम कब होता है, 90 पे मैक्सिमम होता है ना, और जीरो पे क्या होता है, साइन जीरो पे जीरो होता है, तो आपकी साइन की वैल्यू ऐसे चालू होती है, ठीक है। यह साइन वेव है, ठीक है। ये आपको आउटपुट दिखा रहा है कि एक्चुअल आउटपुट कैसे होती है, ठीक है। ये पॉइंट नंबर टू थ्री फोर और ये आउटपुट दिखा रहा है। यस, आपको साइन वेव बनानी है, जो आप लोग अभी तक बना रहे थे ना कि एसी जनरेटर में अपनी वेव ऐसे होती है, जीरो से चालू होती है, तो एक्चुअली में वो साइन के एंगल पे आप लोग बनाते थे। ओके, हाँ तो इधर पे थे अपन, तो क्या करेंगे, उस रेक्टेंगुलर फ्रेम को जब हम लोग मूव करेंगे तो उसके अंदर ईएमएफ इंड्यूस होगा। अभी जितने जोर से आप मूव करोगे उतना पीछे क्या बनेगा, फोर्स लगेगा, ठीक है। आप लोग आगे कहीं पे लगा रहे हो, आगे से कोई चीज़ खींच रहे हो तो पीछे भी क्या लगता है, फोर्स लगता है। अभी वो आगे लगने वाली फोर्स पीछे लगने वाली फोर्स तो होगी, लेकिन ये ऊपर मूव हो रहा है क्या, नीचे मूव हो रहा है क्या? जब ऊपर मूव नहीं हो रहा है, नीचे मूव नहीं हो रहा है, तो ऊपर नीचे का फोर्स क्या होगा, इक्वल होगा। तो ऊपर भी कोई फोर्स नहीं लगेगी और नीचे भी कोई फोर्स नहीं लगेगी। सिर्फ फोर्स कहाँ लग रही है, यहाँ लग रही है और यहाँ लग रही है। अभी सेकेंड, इसी का डायग्राम अपने को बना के दिया है। जैसे कि ये रेजिस्टेंस क्या है, जितना भी अपना ये रॉड ये लिया था अपने फ्रेम लिया था, उस पूरे फ्रेम का रेजिस्टेंस आर है, उस पूरे फ्रेम का रेजिस्टेंस आर है। और जब आप लोग फ्रेम को खींच रहे हो तो करंट प्रोड्यूस हो रहा है, करंट इंड्यूस हो रहा है। अभी वो करंट इंड्यूस होने की वजह से क्या हो रहा है, ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है। तो अभी ईएमएफ, करंट और रेजिस्टेंस के बीच में रिलेशन क्या होता है, आप लोग ने ओम्स लॉ पढ़ाई है। ओम्स लॉ क्या होता है, voltage is equals to current into resistance. तो current is equals to voltage upon resistance. अभी हम लोग ने क्या बोला, जब भी आप लोग किसी ऑब्जेक्ट को खींचते हो तो उसके अंदर कितना ईएमएफ इंड्यूस होता है, यहाँ पे अपन ने देख लिया था अपना ट्रांसलेशनल ईएमएफ में, तो कितना ईएमएफ इंड्यूस होता है, B L V upon R. तो ये हो गया आपका पहला इक्वेशन। करंट कितना हो रहा है, करंट प्रोड्यूस हो रहा है आपका, करंट कितना बन रहा है, B L V upon R के बराबर बन रहा है। सेकंड, अभी यहाँ पर हम लोग ने पावर का ये यूज़ किया, टॉपिक क्या अपने को पावर ही निकालना है इनडायरेक्टली। तो पावर का नॉर्मल ये क्या है अपने पास, फॉर्मूला क्या होता है, वर्क डन अपॉन टाइम होता है। वर्क डन को अपन कैसे लिख सकते हैं, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट में। तो यहाँ से अपने पास final displacement upon time velocity बन जाता है। तो ये फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना है, ये वाला फॉर्मूला अपने को ध्यान में रखना है। क्लियर है? ओके। अभी इस वाले फॉर्मूला में हम लोग क्या करेंगे, अभी इसको अभी देखो फोर्स कैलकुलेट करने की कोशिश करेंगे अपन, फोर्स कितनी लग रही है वो कैलकुलेट करेंगे, वेलोसिटी है उसको मल्टीप्लाई कर देंगे। तो फोर्स निकालना अपना एम है, क्या निकालना एम है, फोर्स निकालना एम है। सर ये ईजीएस्ट डेरिवेशन है अब तक का, यस सबसे ईजी है, सबसे ईजी। तो सबसे पहले आप लोग क्या क्या निकालोगे, तो देखो सबसे पहले हमने क्या निकाल लिया, करंट निकाल लिया। सबसे पहले अपन ने करंट निकाल लिया। करंट का फॉर्मूला क्या था, करंट का फॉर्मूला था I is equals to B L V upon R. Second कहानी, फ्लक्स कैलकुलेट करना है, क्योंकि जब अपन वो फ्रेम को खींच रहे थे तो फ्लक्स कट रहा था, फ्लक्स कट रहा है तो कितना फ्लक्स बनेगा, तो फ्लक्स के लिए फॉर्मूला लगा लो, आप लोग को फॉर्मूला बनेगा बी एल वी। यही ये डायरेक्ट आप लोग ने अभी अपने डिराइव किया, ये अभी अपने डिराइव किया ट्रांसलेशनल वाले में। फ्लक्स बना, फ्लक्स का एंगल देखा, बी ए बना, फिर जो एरिया निकाला वो एल एक्स बना, फिर उसको आपने डिफ्रेंशिएट किया तो कितना ई एम एफ इंड्यूस हुआ, B L V E M F induce हुआ। ये अपन ने अभी किया, सेम टू सेम डेरिवेशन है।
ईएमएफ मिल गया, ईएमएफ से अपन ने करंट बना लिया, ईएमएफ से अपन ने करंट बना लिया। सेकंड मैंने बोला था जो फोर्स आप लोग यहाँ पर लगा रहे हो, जो खींच रहे हो, वैसी एक फोर्स यहाँ पर बनेगी, तो ये दोनों पिक्चर में रहेगी, लेकिन ऊपर लगने वाली और नीचे लगने वाली फोर्स पिक्चर में नहीं रहेगी। ऊपर लगने वाली फोर्स और नीचे लगने वाली फोर्स पिक्चर में नहीं रहेगी। सेकंड, सेकंड एक रॉड के ऊपर, एक रॉड के ऊपर कितनी फोर्स लगती है, कितनी फोर्स लगती है, कितनी मैग्नेटिक फोर्स लगती है, ये हम लोग ने ऑलरेडी पढ़ा है magnetic field due to electric current में। जैसे हम लोग ने बताया था कि F is equals to Q V cross B होता है, कि एक चार्ज के ऊपर कितनी फोर्स लगती है, वैसे ही एक कंडक्टर के ऊपर कितनी फोर्स लगती है, वो लगती है करंट आई, वेलोसिटी की जगह पे लेंथ, और यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड। बेटा बस जो चैप्टर आपको अच्छा लगता है वो चैप्टर से आप स्टार्ट कर दो, ठीक है। जो भी चैप्टर आपको अच्छा लगता है उसको, उसको पकड़ के स्टार्ट कर दो पढ़ना। यस, अब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा अपने को, I L B sine theta मिलेगा, और यही अपने को यूज़ करना है, यही अपने को यूज़ करना है। अभी मैक्सिमम वैल्यू के लिए साइन थीटा की वैल्यू क्या कर दी, वन कर दी, तो अपने को फोर्स क्या मिला, फोर्स का फॉर्मूला क्या मिला, I L B मिला। अभी आई को उठा के मैंने यहाँ पर रख दिया, आई को उठा के रखा तो क्या बन गया formula, B L V upon R, और यहाँ पर एल और बी था तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा फोर्स का, B square L square V upon R. Force का फॉर्मूला निकालने के लिए क्या क्या किया, सुन लो ध्यान से। फोर्स का फॉर्मूला निकालने के लिए क्या क्या किया, सबसे पहले अपन ने निकाला फ्लक्स, उस फ्लक्स से अपन ने निकाला ईएमएफ, ईएमएफ कितना मिला अपने को, बी एल वी। फिर उस ईएमएफ को यूज करके अपन ने क्या निकाला, करंट निकाला। करंट कितना मिला था, B L V upon R. फिर हम लोग ने एक डेफॉइल वाले डायग्राम को यूज करके फोर्स निकाला, I L cross B वाला फॉर्मूला यूज करके। तो यहाँ से अपने को I L B sine theta मिला, साइन थीटा की वैल्यू मैक्सिमम है वन ले ली। यहाँ पर आई का फॉर्मूला पुट किया तो B L V upon R into L B, क्या हो गया फॉर्मूला, क्या बन गया, B square L square V upon R. इतना फोर्स लग गया, इतना फोर्स लग गया। अभी फोर्स का फॉर्मूला मिल गया, इसको पावर में डाल दो तो पावर का फॉर्मूला क्या था, फोर्स इंटू वेलोसिटी। फोर्स का formula B square L square V upon R into V, तो फॉर्मूला क्या बन गया, B square L square V square upon R. ये बन गया अपना पावर का फॉर्मूला, ये बन गया अपना पावर का फॉर्मूला। बोलो समझा, यस और नो, यस और नो?
सेम आप लोग इस फॉर्मूला को दूसरे मेथड से निकाल सकते हो। आप लोगों ने दसवीं में पढ़ा था, आप लोगों ने दसवीं में पढ़ा था power is equals to, power is equals to I square R, बचपन में पढ़ा था ना, P is equals to V into I. तो यहाँ पर अगर v की जगह पे अपने को क्या करना है, v हटाना है, तो v is equals to I R, यहाँ पर रखा तो क्या बन जाएगा वो आई स्क्वायर आर बन जाएगा। पावर का फॉर्मूला। करंट का इक्वेशन अपन ने इनका निकाल लिया है, करंट का इक्वेशन डालो, क्या आया था करंट का इक्वेशन, करंट का इक्वेशन आया था B square L square V square upon R square into R. ये रखो फॉर्मूला में तो क्या बन जाएगा बोलो, एक आर एक आर कैंसिल, बचा क्या B square L square V square by R. आप लोग ये सेकेंड मेथड से भी कर सकते हो, सेकेंड मेथड से भी कर सकते हो। लेकिन आई का फॉर्मूला कहाँ से आया ये आपको निकालना पड़ेगा। आई के लिए क्या निकालना पड़ेगा, फ्लक्स निकालना पड़ेगा, ईएमएफ निकालना पड़ेगा, फिर बाद में आपको आई मिलेगा, फिर आई का फॉर्मूला डायरेक्ट यहाँ पर P is equals to I square R निकाल सकते हो। ठीक है, तो अभी तक कौन कौन से फॉर्मूला देखे, फटाफट एक बार नज़र मार लो, फटाफट एक बार नज़र मार लो। हम लोग ने देखा सबसे पहले ट्रांसलेशनल ईएमएफ में कितना ईएमएफ इंड्यूस होता है, बी एल वी। रोटेशनल में कितना होता है, half B omega L square. फिर उसके बाद में हम लोग ने एक फॉर्मूला यूज़ किया था, ठीक है, I L cross B, जो भी आप लोगों ने किया था। फिर उसके बाद में पावर इंड्यूस कितनी हो रही है वो हम लोग ने कैलकुलेट कर लिया, V square L square B square by R. फिर उसके लिए हम लोग ने करंट निकाला था, उसके लिए अपन ने पावर का फॉर्मूला यूज़ किया था। और बेसिक सबसे पहले अपन ने D E is equals to D D phi by D T use किया था। ठीक है, अब अपना आता है टॉपिक नेक्स्ट, एडी करंट्स। अभी एडी करंट्स क्या होता है, एकदम छोटे से वर्ड में एक मिनट में मैं इसको खत्म करता हूँ, ध्यान से सुनना। मान लो आपके पास एक सॉलिड आयरन प्लेट है। सॉलिड आयरन प्लेट मतलब ये पूरा आयरन का बना हुआ है, ठीक है। और जब इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड लिंक होगी ना, जब इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड लिंक होगी, मैग्नेटिक फील्ड चेंज होते हुए लिंक होगी, तो यहाँ पर क्या होगा, आपको पता है अभी ये सॉलिड है तो बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे, तो फ्री फ्री इलेक्ट्रॉन्स क्या करने लगते हैं, घूमने लगते हैं। फ्री इलेक्ट्रॉन्स क्या करने लगते हैं, घूमने लगते हैं। जब फ्री इलेक्ट्रॉन्स अपने घूमने लगते हैं, जब फ्री इलेक्ट्रॉन्स अपने घूमने लगते हैं एक ही पॉइंट पे, तो उस पॉइंट पे हीट बढ़ जाती है। और उसी करंट को जब अपने इलेक्ट्रॉन्स घूमने लगते हैं तो करंट बन गया, और उसी करंट को हम लोग क्या बोलते हैं, एडी करंट्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एडी करंट्स बोलते हैं। यस, टर्बुलेंट फ्लो बन जाता है एक ही पॉइंट पे। अभी देखो हम लोग ने जब पिछली बार लिया था तो एक रॉड लिया था, ये रॉड था, तो करंट को जाने के लिए रास्ता क्या था, यही रास्ता था करंट को जाने के लिए। लेकिन अपन ने एक पूरा प्लेट ले लिया अभी, तो उस पूरे प्लेट में भी कहीं पे भी करंट जा सकता है, उसकी मर्जी है, और पूरे प्लेट में इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो जब भी यहाँ से आप लोग मैग्नेटिक फ्लक्स पास करोगे तो जो अपने इलेक्ट्रॉन्स है वो अंदर ही अंदर अंदर ही अंदर घूमने लगते हैं एक पॉइंट पे, और जो अंदर ही अंदर घूमते हैं तो उसके जैसे क्या होता है, एडी करंट्स प्रोड्यूस होते हैं। एडी मतलब बवंडर, एडी मतलब बवंडर, और वही घूमते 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 वहाँ पर क्या होने लगती है, हीट प्रोड्यूस होने लगती है। क्लियर है?
अभी सर इसको कम कैसे किया जाए, तो अभी देखो ये बहुत यूजफुल भी है, बहुत सारे एप्लीकेशन भी एडी करंट के, और ये लॉस भी करता है, बहुत ज़्यादा लॉस भी करता है। तो अब इसको कम करने के लिए हम लोग इसको लैमिनेट कर देते हैं। लैमिनेट मतलब क्या? लैमिनेट मतलब कि मैं एक ऑब्जेक्ट को, ये जो अपना पूरा ऑब्जेक्ट है, अभी इसको मैं हज़ार टुकड़े में काट दूँ, हज़ार टुकड़े में काट दूँ और फिर एक साथ कर दूँ तो सेम ही दिखेगा ना। तो इसको हम लोग लैमिनेट करना बोलते हैं, ठीक है, लैमिनेट करना बोलते हैं। पानी में बवंडर देखा है ना, पानी में, पानी में जो बवंडर आता है उसको एडीज बोलते हैं। पानी में जो बवंडर आते हैं ना, सर्कल बनते हैं, उसको एडीज बोलते हैं। यस, टोर्नेडो हवा में बनता है, पानी में जो टोर्नेडो बनता है उसको बोलते हैं एडीज, ठीक है। तो इसी को हम लोग क्या करेंगे, लैमिनेशन बोलते हैं इसको। जैसे हम लोग कट करके साथ में लगा देंगे ना, तो इसको लैमिनेशन करना बोलते हैं। जब ये बहुत छोटे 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 पीसेस में हम लोग इसको इकट्ठा कर देते हैं ना, तो करंट को फ्लो करने के लिए जगह नहीं मिलता और इतने ही पार्ट में वो करंट फ्लो करता है, ठीक है। तो रास्ता जब कम हो जाता है तो एडी करंट्स भी कम हो जाते हैं। सेकेंड, ऐसे बीच बीच में क्या कर दो, थोड़े छोटे छोटे पार्ट काट दो, छोटे छोटे पार्ट काट दो, तो क्या होगा, सर्कल बन ही नहीं पाएगा। जब सर्कल बन ही नहीं पाएगा तो एडीज फॉर्म ही नहीं होंगे, ठीक है। तो this are दी, ये है अपने पास एग्जाम्पल्स है कि एडी करंट ना बने। यहाँ पर देखो आपके पास दिया है, एक पूरे शीट में बन रहा है एडी करंट्स, बीच बीच में काट दो तो एडी करंट क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है। इसमें भी देखो जब आप लोग मैग्नेटिक फील्ड में से एक पूरे कंडक्टर प्लेट को निकालते हो तो उसके अंदर एडी करंट बनने लगते हैं। इसको खत्म करना है तो क्या करेंगे अपन, उसको लैमिनेशंस कर देंगे। क्या कर देंगे, लैमिनेशंस कर देंगे। अब इसके एप्लीकेशन तो अपने बुक में नहीं है इस साल, लेकिन पहले था। आगे चलते हैं, अब तीन टॉपिक बचे हैं, self induction, mutual inductance and transformer. Self inductance क्या होता है, एकदम फटाक से, एकदम फटाक से देखो। एक अपने पास कॉइल है, यहाँ पर अपने पास एक बैटरी है और यहाँ पर अपने पास की है। जब इसको बंद और चालू करेंगे, क्या करेंगे, बंद चालू करेंगे तो क्या होगा, करंट फ्लो करेगा, करंट फ्लो करेगा, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी। जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी उसके जैसे मैग्नेटिक फ्लक्स बनेगा और वो मैग्नेटिक फ्लक्स खुद से कनेक्ट होके ईएमएफ इंड्यूस करता है। सेल्फ मतलब खुद का, खुद से वो क्या करता है, खुद से वो करंट बना रहा है, खुद से वो फ्लक्स बना रहा है और खुद ही ईएमएफ इंड्यूस करता है। तो इसमें जो मेन पॉइंट है, इसमें जो मेन पॉइंट है वो ये है। यहाँ पर देखो मैंने लिखा है, मेन इंफॉर्मेशन जो है वो ये है कि जितना ज़्यादा करंट उतना ज़्यादा मैग्नेटिक फ्लक्स बनेगा, जितना कम करंट उतना मैग्नेटिक फ्लक्स कम बनेगा। तो flux and current is directly proportional to each other. समझा? क्या रिप्लाई दो, आए हाय हेलो गुड इवनिंग कर रहे हो बेटा? यस। तो ये कितना होता है, तो इसका अपने पास फॉर्मूला दे दिया है। फॉर्मूला क्या बोलता है, अरे यार चलो ये यहीं से चालू करते हैं। तो सबसे पहली बात कि जो फ्लक्स होता है it is directly proportional to current. ये प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाओगे तो ये अपना कांस्टेंट आ जाता है। इस कांस्टेंट को बोला जाता है कोएफिशिएंट ऑफ सेल्फ इंडक्टेंस या फिर सेल्फ इंडक्टेंस।
सेल्फ इंडक्टेंस बोलते हैं या फिर कोएफिशिएंट ऑफ सेल्फ इंडक्शन बोलते हैं। याद रखना ये कांस्टेंट है। अब ये कांस्टेंट, ये एल की वैल्यू किसके ऊपर डिपेंड करती है पता है आपको? ये एल की वैल्यू किसके ऊपर डिपेंड करती है? आप बोलोगे सर फ्लक्स के ऊपर, करंट के ऊपर, नहीं, बताओ आप किसके ऊपर डिपेंड करती है। तो यहाँ से आपको ये फ्लक्स का पहला फॉर्मूला मिल गया, अब फ्लक्स का बोल रहा हूँ, इंडक्टेंस का पहला फॉर्मूला मिल गया, self inductance L is equals to flux upon I, flux upon I. और यहाँ से आप पहला डेफिनेशन बना सकते हो, फर्स्ट डेफिनेशन आप लोग बना सकते हो, फर्स्ट डिफाइंड आपका बन गया। अभी अगर आपके पास एन नंबर ऑफ कॉइल्स है, एन नंबर ऑफ टर्न्स है, तो जितने नंबर ज़्यादा टर्न होंगे उतना ज़्यादा फ्लक्स बनेगा, जितना ज़्यादा टर्न्स होंगे उतना ज़्यादा फ्लक्स बनेगा। तो सेम फॉर्मूला है, खाली एन के साथ मल्टीप्लाई कर दो आप, तो आपके लिए फॉर्मूला बन जाएगा for N number of turns के लिए, for N number of turns के लिए। यस, तो भैया जो एल है वो किसके ऊपर डिपेंड करता है? Geometry and magnetic material property of the coil. किस किस चीज़ के ऊपर डिपेंड करती है एल की वैल्यू? ना ही फ्लक्स के ऊपर डिपेंड करती है, ना ही करंट के ऊपर डिपेंड करती है, ये डिपेंड करती है ज्योमेट्री के ऊपर और मैग्नेटिक, मैग्नेटिक बोल रहा हूँ, मटेरियल प्रॉपर्टी के ऊपर। यस, चलो बहुत बढ़िया। तो ये आपका पहला डेफिनेशन बन गया। फॉर्मूला क्या क्या है? पहला फॉर्मूला था L is equals to flux upon current for जब नंबर ऑफ टर्न्स कितने थे, वन थे। जब एन नंबर ऑफ टर्न्स होंगे तो क्या हो जाएगा formula, N times of flux upon current. पहला फॉर्मूला बन गया। इससे आप लोग पहला डेफिनेशन बना सकते हो। इससे क्या कर सकते हो आप, पहला डेफिनेशन बना सकते हो। सेकेंड डेफिनेशन, ये सिंगल टर्न के लिए हो गया, ये एन नंबर ऑफ टर्न्स के लिए हो गया। अभी इसको अपन रखेंगे, ईएमएफ फाइंड आउट करेंगे। अभी ईएमएफ कैसे फाइंड आउट करेंगे, देखो यूनिट क्या आएगा, यूनिट निकाल लो। यूनिट आता है इंडक्टेंस का हेनरी, लिख लो कहीं पे। इसकी यूनिट क्या आती है, हेनरी आती है, हर्ट्ज क्यों लिख रहा हूँ, हेनरी एच। और दूसरी यूनिट क्या आती है, volt per ampere per second. Dimensions, please explain dimension. चलो ठीक है बताता हूँ मैं। तो यहाँ पर देखो फॉर्मूला कैसे आएगा, फॉर्मूला बेसिक अपने एल निकाल दिया, ठीक है। तो सबसे पहली बात यहाँ पर अपने फैराडे लॉ यूज़ किया। फैराडे लॉ क्या था, E is equals to minus d phi by d t. Flux कहाँ से निकाला अपन ने, फ्लक्स निकाल लिया था ना, एल आई, एल आई, तो उसको यहाँ पर उठा के रख दो ई में, तो क्या बन जाएगा एल आई। एल क्या है, कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा D I by D T. अभी ये क्या होता है, this is your rate of change of current, rate of change of current, ठीक है। तो यहाँ से आपको एल का फॉर्मूला मिल जाएगा। एल का फॉर्मूला क्या बनेगा आपका, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, L is equals to minus E upon D I by D T. अभी ई क्या है, E M F voltage upon नीचे क्या आएगा, करंट अपॉन टाइम।
यस, वेबर पर एम्पियर हो सकता है, वेबर पर एम्पियर हो सकता है, वेबर पर एम्पियर कैसे होगा रे वेबर पर एम्पियर? नहीं, अभी इसका डायमेंशन कैसे निकालते हैं, तो एक और फॉर्मूला मिल गया आपको, ये एक फॉर्मूला यहाँ से, यहाँ से ये फॉर्मूला बन गया, ये डेफिनेशन, एक डेफिनेशन यहाँ से बन जाएगा, एक डेफिनेशन यहाँ से बन जाएगा। अभी सेकंड ध्यान से सुनना, अब इसका डायमेंशन पूछा ना आप लोगों ने, डायमेंशन क्या आएगा देखो, L is equals to dimension of volt upon dimension of current. तो अपने को पता है करंट का डायमेंशन क्या होता है, तो ए वन ले लेते हैं अपन करंट के लिए, ए ले लेते हैं, और पर सेकेंड है तो ऊपर चला जाएगा सेकेंड, ऊपर चला जाएगा सेकेंड मतलब एस का वन मतलब टी का वन आ जाएगा। अभी वोल्ट का डायमेंशन कैसे निकालते हैं देख लो, volt is equals to work done upon charge, ये फॉर्मूला है वर्क डन अपॉन चार्ज। अभी वर्क डन का फॉर्मूला तो तुम लोग को पता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। फोर्स का क्या होता है, फोर्स का क्या होता है, L two M one T का minus two, force is equals to mass into acceleration या फिर K G metre per second square. तो L one M one T का माइनस टू, ये आपका फोर्स का डायमेंशन बन गया। और डिस्प्लेसमेंट का तो हो गया, तो ये हो गया आपका जूल्स, ठीक है। तो L two M one T का माइनस टू, ये बन गया आपका वर्क डन का डायमेंशन, वर्क डन का डायमेंशन बन गया। चार्ज का डायमेंशन कैसे निकालोगे, करंट के फॉर्मूला से निकालोगे, I is equals to Q by T, तो Q is equals to I into T। I का क्या है डायमेंशन ए वन, टी का क्या है टी वन। तो यहाँ से वोल्ट का क्या बनेगा बताओ, अभी बताओ वोल्ट का क्या बनेगा, वोल्ट का कैसे बनेगा अभी बताओ। ऊपर जाओ सब कुछ लेके, एल टू एम वन, ये नीचे जाएगा तो माइनस वन हो जाएगा, माइनस थ्री, और ये गया तो ए का माइनस वन, तो ये आपका बन गया वोल्ट का डायमेंशन। अभी इसको यहाँ पर रखो, अभी इसको यहाँ पर रखो, ठीक है। तो क्या बनेगा बताओ, क्या बनेगा, एल स्क्वायर एम वन, यहाँ पर टी का माइनस, टी का वन है, यहाँ पर टी का माइनस थ्री है, तो टी का माइनस टू होगा, फिर ए का माइनस वन, नीचे से अभी ये ए का वन आएगा ऊपर तो क्या हो जाएगा, एक और माइनस वन हो जाएगा, तो ये टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका बन गया डायमेंशन। एक बार चेक कर लो सही है कि नहीं है, एक बार चेक कर लो, L two M one T का माइनस टू, ए का माइनस टू, यस। यहाँ पर डेफिनेशन लिख के दे दिया है सबका, यस। चलो अभी यहाँ पर देखो आपको ये एक फॉर्मूला निकाल के दिया है, अब ये वर्क डन निकाल के दिया है, ये वर्क डन मैं आपको निकाल के दिखा दूंगा अभी बाद में, ठीक है। ये इजीली आप लोग कैलकुलेट कर सकते हो, यस। चलो चले आगे, अभी मैं आपको ये निकाल के दिखा दूंगा कि वर्क डन कितना होता है। सुनो कहाँ गया भाई, हाँ ये डेफिनेशन देख लो, आ, ये डेरिवेशन देख लो, डेफिनेशन बोल रहा हूँ, रुक जाइए अभी बता देता हूँ आपको। देखो सबसे पहली बात नॉर्मल आप लोग क्या करोगे, वर्क डन निकालना है। वर्क डन का फॉर्मूला क्या था अपने पास, voltage into current into D T. ये कैसे आया सर, ये कैसे आया सर बताओ, बोलो बोलो जल्दी बोलो, ये वर्क डन का फॉर्मूला कैसे आया, voltage into current into change in time. Yes बताओ जल्दी जल्दी। V is equals to I R से, अच्छा very good, yes very good. तो देखो ना यहाँ पर मैंने अभी बताया था वोल्टेज का क्या होता है, वर्क डन अपॉन चार्ज। अभी वर्क डन का फॉर्मूला क्या बन जाएगा, work done voltage into charge. अभी वोल्टेज का तो आपको मिल गया, चार्ज का कैसे निकालोगे, चार्ज आ जाता है आई इंटू टी, अभी तो बता दिया था यार आई इंटू टी। और वोल्टेज क्या होता है आपका, ई होता है। समझ में आ गया। अभी छोटा सा वर्क डन लिया है अपन ने तो क्या आ जाएगा, डी डब्ल्यू आ जाएगा। क्या आ जाएगा, डी डब्ल्यू। समझा क्या किया मैंने, नहीं समझा, देख लो बेसिक अपना वर्क डन का formula, voltage, voltage is equals to work done upon charge. So work done is equals to voltage into charge. Charge कैसे निकालते हो आप लोग, चार्ज निकालते हो करंट इनटू टाइम। तो यहाँ पर वोल्टेज क्या आ जाएगा, E I T. I work done छोटा है, वर्क डन छोटा है तो अपना टाइम भी छोटे टाइम के लिए वर्क डन हुआ होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बुक में ऐसे लिख के दिया है कि T W is equals to E I D T. अभी ई की वैल्यू अपने को पता होती है, ई की वैल्यू कितनी थी, minus L D I by D T होती है। ये उठा के यहाँ पर रख दो तो क्या बनेगा formula, D D W is equals to minus L D I by D T into I into D T. तभी क्या बचेगा बोलो, डी टी डी टी मर गया, minus L D I I. अभी टोटल वर्क डन निकालना तो क्या होगा, टोटल वर्क डन के लिए इंटीग्रेशन यूज़ करेंगे। इंटीग्रेशन यूज़ करो, एल बाहर आ जाएगा, माइनस बाहर ले लेते, एल बाहर ले लेते, इंटीग्रेशन करो, क्या आएगा इंटीग्रेशन में, इंटीग्रेशन में वही है, integration x raise to n d x, x raise to n plus one divide by n plus one, तो क्या आएगा टू अपॉन टू, तो आई स्क्वायर अपॉन टू आ जाएगा। तो वर्क डन क्या आ गया, माइनस हाफ एल आई स्क्वायर. और ये आगे जाके हम लोग पढ़ेंगे कि कितनी एनर्जी स्टोर होती है एक कॉइल के अंदर, इतनी एनर्जी स्टोर होती है, ठीक है, हाफ एल आई स्क्वायर. अभी यहाँ पर करंट की वैल्यू वन कर दो, करंट की वैल्यू वन एम्पियर कर दो, क्या बचेगा, क्या होगा बताओ। अभी in terms of magnitude, magnitude के लिए क्या आएगा बताओ, ये वन हो गया तो फॉर्मूला क्या बनेगा, L is equals to two times of W. मतलब एल की वैल्यू कितनी होगी जब आप लोग टू टाइम्स ओमेगा ये वर्क डन करोगे तब जाके आपका इंडक्टेंस निकलेगा, सेल्फ इंडक्टेंस निकलेगा। समझा? हेलो कैफ, समझा डेरिवेशन, समझा क्या किया है? यहाँ पर देखो लिख के दिया है, hence self inductance of the circuit is numerically equal to the twice, किधर गया लास्ट में आई स्क्वायर। अरे बेटा आई की वैल्यू वन कर दी ना, करंट की वैल्यू वन एम्पियर लो तो वन का स्क्वायर वन, आई से थोड़ी गायब किया मैंने, ठीक है ठीक है। तो एक करंट एम्पियर, ठीक है, <laughs> करंट का एक एम्पियर बनाने के लिए आपको कितना काम करना पड़ेगा, डबल काम करना पड़ेगा to get the value of one henry, ठीक है। ऐसा कुछ यहाँ पर एक्सप्लेनेशन दिया है। अभी यहाँ पर कैसे कैसे बच्चे आ गए हैं, सर इनका नाम नहीं ले रहा तो कब से ये लोग हाय हेलो सर, पहचाना नहीं पहचाना। कितना अटेंशन चाहिए रे तुम लोग को, कितना अटेंशन चाहिए। चलो ये डेरिवेशन समझ में आ गया, यस, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अब इंडक्टेंस ऑफ द सोलेनॉइड, ठीक है, तो अपन ने जो कॉइल लिया था उसका एल का वैल्यू कितना होगा, इंडक्टेंस का वैल्यू कितना होगा। तो सबसे पहले हमको पता होना चाहिए कि एक इंडक्टेंस में मैग्नेटिक फील्ड कितना बनता है। तो ये अपन ने ऑलरेडी अपने को पता है कि एक इंडक्टर्स, इसको अपन सोलेनॉइड बोलते हैं, सोलेनॉइड में कितना मैग्नेटिक फील्ड बनता है, म्यू नॉट एन आई। कितना बनता है, mu naught N I, where mu naught is what, mu naught is what बताओ। एन मतलब क्या हो जाएगा, एन मतलब number of turns, number of turns per unit length, number of turns per unit length, और करंट आई हो गया। अभी इसको यूज करके अपने को आगे चलना है। तो अभी देखो मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला क्या बन गया, mu naught capital N I upon L, ये बन गया फॉर्मूला। अभी इस फॉर्मूला को ध्यान देना, ये पहला फॉर्मूला बन गया। अभी इंडक्टेंस का अपने पास ऑलरेडी फॉर्मूला है, आ, क्या है फॉर्मूला सर, वो है एन फ्लक्स अपॉन आई। अभी फ्लक्स की जगह पे क्या रखा, बी ए, क्योंकि अपने को पता है बी ए आता है, यहाँ पर रख दिया। अभी क्या करोगे, बी की वैल्यू ऑलरेडी पता है आपको, बी की वैल्यू उठा के हम लोग ने रख दी यहाँ पर। अभी बी की वैल्यू रखने के बाद अपने को फॉर्मूला क्या मिला, N mu naught N I. अभी यहाँ पर देखो दो दो टर्म है, ये मेन फॉर्मूला बन गया, ये मेन फॉर्मूला बन गया।
जो कैपिटल एन है it is number of turns, जो स्मॉल एन है it is number of turns per unit length. जो बड़ा एन है it is number of turns, जो छोटा एन है it is number of turns per unit length. Clear है? अभी इस फॉर्मूला को अपन को पूरा स्मॉल एन में करना है या फिर पूरा कैपिटल एन में करना है। तो अगर आपको इसको पूरा कैपिटल एन में करना है तो आप क्या करोगे, इस स्मॉल एन की जगह पे आप लोग एन अपॉन एल लोगे तो आपको ये पूरा कैपिटल एन में मिल जाएगा, या फिर इस स्मॉल बड़े वाले एन को आप लोग एन इंटू एल ले लोगे, ठीक है, बड़े वाले एन को स्मॉल एन इंटू एल ले लोगे तो आपका पूरा फॉर्मूला स्मॉल एन में बन जाएगा। क्लियर है बेटा? तेरा नाम ही लेने नहीं आ रहा है मेरे को, तो I hope so आपको क्लियर होगा। अभी इसी को ये फॉर्मूला आ गया ना यहाँ पर। अभी आपने कॉइल लिया था, उसका एरिया कैसे निकालोगे, पाई आर स्क्वायर से निकालोगे, तो एरिया की जगह पाई आर स्क्वायर रख दो। अभी आर को इन टर्म्स ऑफ डायमीटर निकालना है तो आर स्क्वायर होगा तो डायमीटर का भी क्या होगा, स्क्वायर होगा, ठीक है। तो क्या लिख सकते हैं, आर स्क्वायर की जगह पे डी स्क्वायर बाय फोर। तो ये आपको ये बड़ा वाला फॉर्मूला मिल गया। क्या मिल गया, ये बड़ा वाला फॉर्मूला मिल गया, ठीक है। और यहाँ से अपने को एक फॉर्मूला मिल गया, और वो फॉर्मूला क्या है, इंडक्टेंस पर यूनिट लेंथ। क्या मिल गया, इंडक्टेंस पर यूनिट लेंथ का formula N square mu square pi D square by four, ठीक है। ये आपको इंडक्टेंस पर यूनिट लेंथ है। क्या ये आपका inductance per unit length. I hope so clear है ये। अब आ जाता है inductance in series and parallel. It is same as resistance, same resistance के जैसा ही है। अभी रेजिस्टेंस के जैसा सेम कैसा है सर? देखो inductor L one L two L three series में करोगे तो क्या होगा, जैसे रेजिस्टेंस सीरीज में लगाते तो क्या होता है, ऐड होता है, वैसे इंडक्टर भी क्या होता है, ऐड होता है। इंडक्टर को पैरेलल में लगाओ तो क्या होता है, वन अपॉन, तो यहाँ पर भी क्या होता है, वन अपॉन। कहानी खत्म, कहानी खत्म। बोलो समझा, यस और नो, यस और no? Okay very good, clear है, बहुत बढ़िया। Energy store in magnetic field, तो ये इंडक्टर में सबसे पहले आपने कैपेसिटर पढ़ा होगा। कैपेसिटर में क्या होता है, एनर्जी स्टोर होता है in the form of electric field. वो कितना स्टोर होता है, half C V square store होता है। कितनी एनर्जी स्टोर होती है, half C V square store होती है। वैसे ही जब अपने पास इंडक्टर होता है तो उस इंडक्टर में भी एनर्जी स्टोर होती है in the form of magnetic field, in the form of magnetic field. तो कितनी एनर्जी स्टोर होती है ये अपने को कैलकुलेट करना है। तो वही बेसिक वाला फॉर्मूला अभी मैंने आपको डिराइव करके दिखा दिया है। कैसे किया सर आपने, E is equals to minus L D I by D T. फिर आपने वर्क डन का फॉर्मूला लगाया। वर्क डन का फॉर्मूला क्या था, वोल्टेज इंटू चार्ज। अभी चार्ज की जगह पे अपन ने क्या लिखा था, करंट इंटू टाइम, वही फॉर्मूला यूज़ किया और अपन ने ये निकाल लिया।
अभी ये डेरिवेशन मैंने करके दिखाया था, यही डेरिवेशन करके दिखाया था। Work done is equals to half into L I square, same to same, देख लो, देखो भैया देख लो, पूरा वही है, एकदम वही, खाली सिस्टमेटिकली किया है। मैंने आपको बोला था वही वर्क डन आएगा। यस, तो कितना एनर्जी स्टोर होगा? हाफ एल आई स्क्वायर। कितना एनर्जी स्टोर होगा? Half L I square. Capacitor में कितना स्टोर होता है? ये इंडक्टर में हो गया, कैपेसिटर में कितना स्टोर होता है? Half C V square. Yes, चलो बहुत बढ़िया। अभी आ गया म्यूचुअल इंडक्टेंस। म्यूचुअल में दो कॉइल आ जाती है, एक कॉइल प्राइमरी एक कॉइल सेकेंडरी, जिसको कॉइल वन कॉइल टू बोलते हो आप लोग। कॉइल वन कॉइल टू में होता क्या है, यहाँ पर मैग्नेटिक फ्लक्स बनाओगे उसके वजह से यहाँ पर लिंक होगी, तो यहाँ पर कुछ अपनी ई एम एफ इंड्यूस होगा। वो ई एम एफ कितना होता है ये आपको बताया गया है। Formula remain same, formula remain same. क्या होता है, flux is directly proportional to current. ये प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाओगे तो क्या बनेगा, एक कांस्टेंट आएगा, उस कांस्टेंट को हम लोग क्या बोलेंगे, म्यूचुअल इंडक्टेंस बोलेंगे या फिर कोएफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन बोलेंगे। और यही फॉर्मूला बन जाता है आपका फ्लक्स अपॉन करंट का, एक मेन फार्मूला बन गया, मेन फार्मूला ये बन गया। अभी second, E is equals to minus d phi by d t, इसको उठा के यहाँ पर रख दो तो फार्मूला क्या बन जाएगा, minus M I upon d T. M तो कांस्टेंट है, बाहर निकल गया, d I by d T. Same formula, सब कुछ सेम, खाली वहाँ पर एल था, यहाँ पर क्या है, आई है। वहाँ पर क्या था, एल, यहाँ पर क्या है, आई। और यहाँ पर एक और चेंज है, वन से टू, टू से वन, इसकी बात करेंगे, ठीक है। अभी वन से टू, टू से वन मतलब क्या सर, कि एक कॉइल की वजह से दूसरे कॉइल पे क्या फ़र्क पड़ रहा है, दूसरे कॉइल की वजह से पहले कॉइल पे क्या फ़र्क पड़ रहा है। लेकिन अल्टीमेटली आगे जाके आप लोग देखोगे तो आप लोग आगे आगे ऐसे लिखोगे एम टू वन बराबर एम वन टू, ठीक है, एम टू वन बराबर एम वन टू। तो flux produce in coil two due to coil one, ये जो लिखा है ना इसको पढ़ के दिखा रहा हूं मैं। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है फ्लक्स जो कॉइल टू में बन रहा है किसकी वजह से, कॉइल वन के वजह से। कॉइल वन में आप लोगों ने करंट पास किया था तो उसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड बनी थी, वो मैग्नेटिक फील्ड दूसरे कॉइल के साथ लिंक हुई तो उसके अंदर क्या प्रोड्यूस हुआ, फ्लक्स प्रोड्यूस हुआ। फ्लक्स प्रोड्यूस होने की वजह से करंट प्रोड्यूस हुआ। तो वो कितना फ्लक्स प्रोड्यूस होता है, वो फ्लक्स प्रोड्यूस होता है टू वन वाला। टू वन मतलब क्या, flux produce in secondary coil due to first coil, coil number two due to coil one. Yes, सही बोला ना कि गलत बोल दिया? यस और नो मुझे बताओ कमेंट करके। बाद में फॉर्मूला रिमेन सेम, सब कुछ सेम, पूरा एक्सपेरिमेंट सेम है, सब कुछ सेम है। अल्टीमेटली आप लोग ये जाके देखोगे, ठीक है। यहाँ पर देखो लिख के दिया है flux in coil one due to coil two, तो सेकेंड वाले कॉइल की वजह से same formula, flux is equals to mutual inductance into current. जहां जहां एल था वहां वहां एम आ जाएगा। अभी ध्यान से सुनो, अब आगे आपका नेक्स्ट टॉपिक, ठीक है। अभी इसके बहुत सारे फॉर्मूलाज निकाल के दिए, आप लोग ये देख सकते हो। अभी यहाँ पर primary, secondary, coil one, coil two ऐसे बोला गया है, तो आप लोग ये देख लेना। यूनिट भी सेम है, यूनिट हेनरी आएगा यूनिट, और कुछ नहीं आएगा। वही volt upon ampere per second. Yes. Coefficient of coupling between two circuits, तो ये फॉर्मूला क्या है, K is equals to M under root L one into L two, ये है फार्मूला कोएफिशिएंट ऑफ कपलिंग का। ये कोएफिशिएंट ऑफ कपलिंग क्या बताता है? क्या मिस कर दिया मैंने, कुछ मिस कर दिया क्या? क्या मिस कर दिया बोल रहे हो? एनर्जी डेंसिटी, एनर्जी डेंसिटी आप खुद से कर सकते हो। देखो मैं बता देता हूँ, तो भी टेक्स्ट बुक खोल के मैं बता देता हूँ, ईजी है, टेंशन मतलब बता रहा हूँ। हाँ अभी हम कहाँ पर थे, ठीक है, हाँ ये बता रहा था मैं, कोएफिशिएंट ऑफ कपलिंग वाला टॉपिक बता रहा था। अब ये कोएफिशिएंट ऑफ टकलिंग कपलिंग होता क्या है, टकलिंग बोल रहा था, कपलिंग होता क्या है, ये बताता क्या है अपने को कि अपनी दो जो कॉइल होती है ना, दो कॉइल, वो दो कॉइल कैसे एक दूसरे के साथ लिंक है। इसका मतलब कि जब आपका एक एक में क्या होता है, एक में मैग्नेटिक फील्ड बनती है, वो दूसरे के साथ लिंक होती है, तो दूसरे के साथ कैसे लिंक हो रही है, ठीक है, एकदम अच्छे से। जितना कॉइल वन ने बनाया था वो पूरा का पूरा मैग्नेटिक फील्ड कॉइल टू के साथ लिंक हुआ, इसका मतलब कोएफिशिएंट ऑफ कपलिंग क्या है, बहुत अच्छा है, के की वैल्यू वन होगी। अगर अगर मैं ऐसे निकालूं कि एक अपनी एक, एक कॉइल यहाँ पर है, एक कॉइल यहाँ पर है, यहाँ पर मैंने बैटरी दिया, सप्लाई दिया, यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड बनी और उसकी वजह से यहाँ पर कुछ होगा क्या इस कॉइल में, इस कॉइल में कुछ होगा क्या, नहीं होगा। इस कॉइल में कुछ होगा क्या, नहीं होगा। तो इसका के का वैल्यू क्या है, बहुत पुअर है, बहुत पुअर है, जीरो हो जाएगा, क्योंकि एक भी फील्ड लाइन कपल नहीं हो रही है। एक और एग्जांपल दूं, मान लो आपके पास ये कॉइल है और एक कॉइल ऐसी है, बताओ कोएफिशिएंट ऑफ कपलिंग क्या होगी, यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड बनेगी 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 बनेगी, शायद थोड़ी सी लिंक हो तो के की वैल्यू क्या होगी, पुअर होगी, थोड़ी सी होगी point one, point two, point three, point four. Yes, डेफिनेशन तो नहीं पूछा गया आज तक, लेकिन इस फॉर्मूला के ऊपर न्यूमेरिकल्स आए हैं, न्यूमेरिकल्स आए हैं। K is equals to M under root L one L two L two, ठीक है। बाकी आप लोग पढ़ लो। के की वैल्यू जब 0.5 से ज़्यादा होती है तो इसका मतलब क्या है, दो कॉइल अच्छे से कपल्ड है, टाइटली कपल्ड है। जब के की वैल्यू 0.5 से कम होती है तब वो लूजली कपल्ड होते हैं। अभी आपके बुक में यहाँ पर जीरो जीरो फाइव दे दिया है, तो 0.5 है। के की वैल्यू 0 से लेके 1 के बीच में लाई करती है, 0 से लेके 1 के बीच में लाई करती है, ठीक है। जब के की वैल्यू 1 हो इसका मतलब वो क्या है, परफेक्टली कपल्ड है। क्या है वो, परफेक्टली कपल्ड है। तो ये फॉर्मूला आप लोग याद कर लेना, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। टाइटली कपल्ड मतलब अरे एकदम अच्छे से कपल्ड है कि जितनी मैग्नेटिक फील्ड ये बनाएगा उतनी की उतनी ऑलमोस्ट पूरी मैग्नेटिक फील्ड दूसरे कॉइल के साथ लिंक हो जाएगी, अच्छे से बांध के रखा है। लूजली कपल्ड मतलब कि मैग्नेटिक फील्ड बन रही है लेकिन पूरी मैग्नेटिक फील्ड इसके साथ कपल नहीं हो रही है, पूरे लिंक नहीं हो रही है। समझ रहे हो? लास्ट वाली कंडीशन नहीं समझी? लास्ट वाली कंडीशन में मैंने क्या बताया था? लास्ट वाली कंडीशन if L one बराबर एल टू, जो दोनों कॉइल लिए है उसका सेल्फ इंडक्टेंस सेम हो, एल वन बराबर एल टू हो, तो इसको मैं एल बोल सकता हूँ। तो फॉर्मूला क्या आएगा, फॉर्मूला क्या है अपना, K is equals to M upon L one into L two है, तो क्या हो जाएगा, एल स्क्वायर हो जाएगा। देखो तो K is equals to M under root L one into L two, तो क्या हो जाएगा, एल इंटू एल हो जाएगा। L into L, L into L क्या हो जाता है, एल स्क्वायर हो जाता है। एल स्क्वायर और ये रूट, स्क्वायर और रूट कैंसिल हो जाएगा तो क्या बचेगा, एम अपॉन एल बचेगा। ये आएगा फॉर्मूला, समझा? देखो कोएफिशिएंट ऑफ कपलिंग का इन शॉर्ट में मतलब क्या है कि एक कॉइल दूसरे कॉइल से कितने अच्छे से लिंक्ड है। पहली वाली कॉइल में मैग्नेटिक फील्ड बनेगा तो दूसरी वाली कॉइल के साथ लिंक होगा। अभी कभी कभी बहुत अच्छे से लिंक हो जाएगा, कभी कभी अच्छे से लिंक नहीं होगा, कभी कभी बिल्कुल लिंक नहीं होएगा। तो जब बिल्कुल लिंक नहीं हो रहा तो के की वैल्यू क्या, जीरो। जब थोड़ा बहुत लिंक हो रहा है तो के की वैल्यू क्या अच्छी होगी। जब एकदम परफेक्टली लिंक होगा तो के की वैल्यू क्या होगी, एकदम परफेक्टली लिंक मतलब क्या कि जितनी मैग्नेटिक फील्ड ये बना रहा है उतनी पूरी मैग्नेटिक फील्ड दूसरे कॉइल को मिल रही है। यस, क्लियर है? चलिए अभी ट्रांसफार्मर बता देता हूँ। ट्रांसफार्मर क्या है, it is a device which is used to change to change the voltage, AC voltage, ठीक है, टू स्टेप अप और स्टेप डाउन। एसी का एसी पे चलता है, transformer always works on AC, ठीक है, डीसी पे अपना ट्रांसफार्मर वर्क नहीं करता।
यस, तो के की वैल्यू वन हो जाएगी। यस, परफेक्टली कपल्ड मतलब के की वैल्यू वन हो जाएगी। चलो तो देखो ट्रांसफार्मर कुछ अपना ऐसा दिखता है। ये क्या है अपना, ये एक पूरा कॉइल है, ये है अपना आयरन का कोर है। उस कोर पे अपने दो वाइंडिंग लगाई है। क्या लगाई है? दो वाइंडिंग्स लगाई है। ये आपकी प्राइमरी वाइंडिंग होती है और एक होती है आपकी सेकेंडरी वाइंडिंग। प्राइमरी वाइंडिंग किसको बोलते हैं, सेकेंडरी वाइंडिंग किसको बोलते हैं? तो प्राइमरी वाइंडिंग उसको बोलते हैं जहाँ से अपन ने इनपुट दिया है, जहाँ से अपन ने इनपुट दिया है। और सेकेंडरी वाइंडिंग कहाँ पर है, जो जहाँ से अपन ने आउटपुट लिया है। तो प्राइमरी सर्किट आपका इनपुट हो गया, ये हो गया आउटपुट, ये हो गया आपका कोर, यह क्या आपका कोर है, इसको कोर बोलते हैं, ठीक है। एक्चुअल में इसका सिंबल कैसा है, तो इसका सिंबल ऐसा होता है, ये हो गया ट्रांसफार्मर का फर्स्ट कॉइल, ठीक है, अच्छे से नहीं बनाया मैंने। यहाँ पर ये बीच में दो लाइन डालते हैं अपन, तो ये दो लाइन क्या इंडिकेट करता है, कोर इंडिकेट करता है, ठीक है, कोर इंडिकेट करता है। ये हो गया आपकी प्राइमरी साइड जहाँ पर आप इनपुट दोगे, इनपुट हमेशा एसी देना है, एसी इनपुट अपने को एसी आउटपुट देगा, लेकिन बाय इंक्रीजिंग दी वोल्टेज और डिक्रीजिंग दी वोल्टेज। तो ट्रांसफार्मर के दो टाइप होते हैं, एक होता है स्टेप अप वोल्टेज और एक होता है स्टेप डाउन वोल्टेज। अभी स्टेप अप और स्टेप डाउन क्या होता है, ध्यान से सुनना। स्टेप अप मतलब कि मान लो आप लोगों ने, देखो यहाँ पर मैंने लिख के दिया है, what is transformer, it is a device which is used to step up और step down the AC supply और वोल्टेज, ठीक है। अभी स्टेप अप और स्टेप डाउन क्या होता है, ध्यान से सुनना। स्टेप अप मतलब ये अपना ट्रांसफार्मर है, यहाँ से मैंने इनपुट दिया 9 वोल्ट, मुझे आउटपुट में मिला 230, तो ये कौन सा हो गया, स्टेप अप करके मिली मुझे वैल्यू, मुझे क्या मिली, वैल्यू बढ़ा के मिली, तो इसको हम लोग बोलते हैं step up voltage, step up transformer. Step down मतलब क्या, मैंने इनपुट दिया 230 का, मुझे आउटपुट पे मिला 10 वोल्ट, 9 वोल्ट, 12 वोल्ट, 6 वोल्ट, ऐसा मुझे वोल्टेज मिला, तो ये क्या हो गया आपका स्टेप डाउन हो गया। बोलो समझा, बोलो समझा, यस। जो प्राइमरी में नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं, प्राइमरी वोल्टेज को अपन वीपी बोलते हैं या फिर ईपी बोलते हैं, कुछ भी बोल सकते हो आप लोग। प्राइमरी करंट को क्या बोलते हैं, आईपी बोलते हैं। प्राइमरी नंबर ऑफ टर्न्स इसको हम लोग बोलते हैं एनपी। ये नंबर ऑफ टर्न्स को हम लोग क्या बोलेंगे, एनएस बोलेंगे। Number of turns in secondary coil. IS मतलब क्या, current in secondary coil. VS मतलब क्या, ईएमएफ इन सेकेंडरी कॉइल और voltage in secondary coil. Sir AC current का purpose is to provide change current ताकि मैग्नेटिक फ्लक्स इंड्यूस हो, क्योंकि it shows opposite polarity, right? Yes yes, somewhat right, yes, बारहवीं के लेवल के लिए यस। डीसी आप लगा ही नहीं सकते क्योंकि इसमें फ्रीक्वेंसी होती नहीं है, फ्रीक्वेंसी नहीं है, इसकी वजह से क्या होगा, आप जैसे डीसी लगाओगे कुछ सेकंड्स के बाद आपका वो ट्रांसफार्मर फूक जाएगा, ठीक है, क्योंकि फ्लक्स बनेगा नहीं, कुछ बनेगा नहीं, कुछ लिंक नहीं होगा और आपकी कॉइल जल जाएगी, ठीक है।
अभी देखो इसका इक्वेशन क्या है, इसका इक्वेशन क्या है, ध्यान से। यहाँ पर मैंने लिखे दिया है प्राइमरी किसको बोलते हैं, सेकेंडरी किसको बोलते हैं। कोर किसका बनाया होता है, सॉफ्ट आयरन कोर बनाया होता है, ठीक है, सॉफ्ट आयरन का कोर बनाया होता है। अभी सबसे पहला डेरिवेशन, डेरिवेशन क्या है, तो अभी अपन आइडियल ट्रांसफार्मर की बात कर रहे हैं। आइडियल ट्रांसफार्मर मतलब क्या, आइडियल ट्रांसफार्मर मतलब जितना इनपुट दिया उतना आउटपुट मिलेगा, जितना इनपुट दिया उतना आउटपुट मिलेगा। तो इसमें ईटा की वैल्यू वन होती है। इस सिंबल को हम लोग क्या बोलते हैं, ईटा बोलते हैं। इस सिंबल को हम लोग क्या बोलते हैं, ईटा। एफिशिएंसी बताता है ये, एफिशिएंसी बताता है, एफिशिएंसी। तो ईटा की वैल्यू जब वन होगी इसका मतलब क्या है कि ट्रांसफार्मर क्या है, हंड्रेड परसेंट है, आइडियल ट्रांसफार्मर है। ये ईटा फाइंड आउट कैसे करते हैं सर, ये फाइंड आउट करते हैं output upon input, output upon input, output voltage upon input voltage, output power upon input power. हमेशा याद रखना कि आउटपुट अपॉन इनपुट ही करते हैं। एफिशिएंसी फाइंड आउट करनी होगी तो हमेशा क्या करते हो, आउटपुट अपॉन इनपुट करते हो। तो अभी हम लोग क्या ले रहे हैं, output power upon input power. और अभी हम लोग बात कर रहे हैं आइडल ट्रांसफार्मर की। आइडल ट्रांसफार्मर की जब बात करते हैं तो उसकी एफिशिएंसी कितनी होती है, हंड्रेड परसेंट होती है, इसलिए उसकी जो ईटा की वैल्यू होती है वन होती है। ईटा की वैल्यू कितनी होती है, वन होती है। क्लियर है। तो जब ईटा की वैल्यू वन है तो यहाँ पर वन आ गया। अभी पावर कैसे निकालते हो आप लोग, power is equals to voltage into current. तो अभी आउटपुट क्या था, सेकेंडरी, तो secondary voltage into secondary current. Primary input क्या था, ये था। अभी इसको मैंने यहाँ पर रख दिया, क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो अपने को क्या मिल गया, E S upon E P. Cross multiply करो हाँ खाली, primary current upon secondary current is equal to secondary voltage upon primary voltage. ये इक्वेशन आपको याद रखना है, ये इक्वेशन अपने को याद रखना है, ठीक है। क्या इक्वेशन है, primary voltage upon secondary voltage is equals to secondary current upon primary current. उल्टा होता है हमेशा, क्या होता है, उल्टा होता है। This is voltage and current relation, this is what voltage current relation. आपको प्राइमरी वोल्टेज दिया होगा, प्राइमरी करंट दिया होगा, सेकेंडरी करंट दिया होगा, आपको पूछेंगे सेकेंडरी वोल्टेज कितना होता है, तो आप लोग सेकेंडरी वोल्टेज फाइंड आउट कर लोगे। कुछ एक मिसिंग होगा, बाकी तीन आपको दिया होगा, कुछ एक मिसिंग होगा, बाकी सब आपको दिया होगा। अब निकालना है relationship between voltage and number of turns. तो वोल्टेज और नंबर ऑफ टर्न्स को कैसे निकालोगे आप लोग, सेम कहानी, सेम कैसे आएगा। तो देखो सेकेंडरी में वोल्टेज कितना बनता है वो अपन निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे सर, ये देखो बेसिक, बेसिक कैसे निकालेंगे। सबसे पहले सेकेंडरी में कितना वोल्टेज इंड्यूस होता है, अपन बेसिक फैराडे लॉ क्या बोलता है, D phi by D T. अभी यहाँ पर नंबर ऑफ टर्न्स है तो हम लोग क्या बोलेंगे, number of turns into flux. तो यहाँ पर मैंने इनटू फ्लक्स कर दिया तो नंबर ऑफ टर्न्स बाहर आ गया, कांस्टेंट रहेगा। सेम प्राइमरी के लिए भी लिख दिया। अभी प्राइमरी सेकेंडरी दोनों को डिवाइड कर दो, तो सेकेंडरी अपन प्राइमरी डिवाइड किया तो माइनस माइनस कट गया, D phi by D T, D phi by D T cut गया, बचा क्या, N S upon N P. मतलब सेकेंडरी का number of turns divided by primary का number of turns is equals to secondary का वोल्टेज अपॉन प्राइमरी का वोल्टेज। क्लियर है, यस और नो?
यस और नो। तो आपका इक्वेशन क्या बन जाएगा, ध्यान से देखना, इक्वेशन ये बन जाएगा आपका, प्राइमरी का वोल्टेज तो प्राइमरी का नंबर ऑफ टर्न्स, सेकेंडरी का वोल्टेज तो सेकेंडरी का नंबर ऑफ टर्न्स, ठीक है। वोल्टेज और number turn number of turns directly proportional है, वोल्टेज और करंट इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, वोल्टेज और करंट इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। बोलो समझ में आ गया, यस और नो। अभी आपको वर्किंग पढ़ लेना है, ठीक है, कैसे कैसे काम करता है। अभी याद रखना, जब अपन स्टेप अप की बात करते हैं तो स्टेप अप को कैसे पहचानोगे आप? स्टेप अप को आप एक ही इससे पहचान सकते हो कि स्टेप अप वाले में number of turns in secondary is greater than number of turns in primary. जब भी ये कंडीशन आए, मतलब सेकेंडरी में ज़्यादा नंबर ऑफ टर्न्स होंगे प्राइमरी के कंपैरिजन में, तो ऐसे वाले ट्रांसफार्मर को आप लोग क्या बोलते हो, स्टेप अप ट्रांसफार्मर बोलते हो। और जब प्राइमरी में नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा होंगे और सेकेंडरी में नंबर ऑफ टर्न्स कम होंगे, तो जितने नंबर ऑफ टर्न्स कम उतना वोल्टेज कम, तो उस टाइम पे क्या होगा आपका स्टेप डाउन वोल्टेज होगा। तो ये कंडीशन आपको याद रखनी है। और इसको, इस वर्किंग इंपॉर्टेंट, यस। तो ये जो अपने को रेशियो मिला है, secondary upon primary is equals to secondary number of turns upon primary number of turns, primary voltage upon secondary current, तो इसको हम बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो। अभी एन कहाँ से आ गया, ठीक है, ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसी से आपके क्वेश्चन सॉल्व होंगे। सीईटी में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए, सीईटी में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। यहाँ पर एक क्वेश्चन आप सर्च कर सकते हो, सॉल्व कर सकते हो। रुक जाओ, मुझे एक मिनट दो खाली, मैं यहाँ पर आपका टेक्स्ट बुक खोल लूँ। टेक्स्ट बुक फिजिक्स का, फिजिक्स का, फिजिक्स का कहाँ गया भैया, फिजिक्स का ट्वेल्थ फिजिक्स, एक सेकंड रुक जाओ खाली, एक टॉपिक रह गया ना, कोई तो बोल रहा है एनर्जी डेंसिटी वाला टॉपिक रह गया, किधर पे है वो एनर्जी डेंसिटी? मैंने आपको सिर्फ एक टॉपिक होमवर्क दिया है, प्लीज़ रीड कर लेना। हाँ गया एनर्जी डेंसिटी, हाँ एनर्जी स्टोर हो गया, अच्छा इसके बाद ही था क्या, हाँ चलो ठीक है। अभी ये सुन लो, एनर्जी डेंसिटी मतलब क्या?
एनर्जी डेंसिटी अपन ने पूरा ये सब सीख लिया, सब कुछ सीख लिया, हमने ये ऑलरेडी फॉर्मूला निकाल दिया है। एनर्जी डेंसिटी को हम लोग डिनोट करते हैं स्मॉल you से, स्मॉल you से, और जो energy stored in magnetic field है उसको हम लोग कैपिटल यू से डिनोट करते हैं। पहला डिफरेंस ये है। पहला डिफरेंस क्या है समझ में आ गया? जो एनर्जी स्टोर थी मैग्नेटिक फील्ड में उसको हम लोग किससे डिनोट करते हैं? यू से, कैपिटल यू से। मैग्नेटिक फील्ड में एनर्जी स्टोर की थी उसको कैपिटल यू से डिनोट करते हैं। एनर्जी डेंसिटी को हम लोग किससे डिनोट करते हैं? स्मॉल you से। किससे डिनोट करते हैं? स्मॉल you से। तो इसका फॉर्मूला क्या है? एनर्जी डेंसिटी का फॉर्मूला क्या है? Energy density is equal to energy stored in the magnetic field upon volume. Yes Aman, आपने क्या मेल किया था मुझे? फॉर्मूला क्या है एनर्जी डेंसिटी फाइंड आउट करने के लिए? देखो यहाँ पर लिख के दिया है, energy store per unit volume in a magnetic field is called energy density, is called energy density. Clear है ये? अभी एनर्जी कितना स्टोर किया था अपन ने? एनर्जी स्टोर था half L I square, half L I square. और ये वॉल्यूम की जगह पर मैंने क्या लिखा है? वॉल्यूम की जगह पे cross section area into length, into length. Volume की जगह पे अपन ये लिख सकते हैं ना, एरिया इंटू लेंथ। तो वही हम लोग ने यहाँ पर सब्स्टिट्यूट किया है, बाजू में निकाल दिया। इसको मैंने ऐसे लिखा है U B into one upon A L, और यू बी क्या था? Half L I square. अभी यहाँ पर ध्यान से देखना, अभी यहाँ पर क्या किया अपन ने, आई स्क्वायर को साइड में कर दिया, टू को साइड में कर दिया, ए को साइड में कर दिया, और एल अपॉन आई को साइड में कर दिया। अभी ये एल अपॉन आई अपनी अभी अपन ने निकाला था, ये एल अपॉन आई अभी अपन ने निकाला था, ठीक है। वो एल अपॉन आई कितना होता है? Mu naught N square A. अभी इसको यहाँ पर जब अपन पुट करेंगे तो क्या बनेगा फॉर्मूला, क्या बनेगा बताओ? जब इसको हम लोग ने यहाँ पर पुट कर दिया तो ये यहाँ पर आ गया एल अपॉन आई की जगह पे, एल अपॉन स्मॉल एल की जगह पे। तो अभी यहाँ पर कट कट क्या क्या कट कट होगा भैया? ए से ए मर गया, बचा क्या formula? Half mu naught N square I square. तो इतना एनर्जी डेंसिटी होता है, बात खत्म हो गया, ठीक है। और यहाँ पर म्यू नॉट एन आई क्या होता है? Mu naught into N I. यहाँ पर म्यू नॉट एन आई क्या होता है? बी के बराबर होता है। क्या होता है? बी के बराबर होता है। तो यहाँ पर आप लोग एन इंटू आई को बाहर निकाल दो, म्यू नॉट एन आई को इसकी जगह पे बी लिख दो, तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा? Half B N into I. ठीक है, ये देखो अब ये कैसे किया फिर से बता रहा हूँ, देखो ध्यान से देखो। Mu B small B is equals to क्या फॉर्मूला था अपने पास, फॉर्मूला था half mu naught N square I square, बराबर ये फॉर्मूला था। अभी इस फॉर्मूला में मैं ऊपर नीचे म्यू नॉट से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, ऊपर नीचे म्यू नॉट से मल्टीप्लाई कर दिया तो म्यू नॉट का स्क्वायर हो गया अपॉन म्यू नॉट हो गया। अभी इसको अपने को फॉर्मूला पता है, म्यू नॉट एन आई क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड होता है सोलेनॉइड का, क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड होता है। तो इसकी जगह पे अभी मैं क्या लिखूंगा, मैं लिखूंगा बी स्क्वायर, हो गया खत्म। तो इतना टेंशन नहीं लेने का। This is the equation to find energy density of solenoid. Yes बोलो बेटा, वो बहुत बड़ा चैप्टर है, वो वो बच्चे डर जाते हैं उसको देख के, तो वो मैं शायद एकदम लास्ट में चैप्टर लूँगा वो वाला। पहले वाला है मेरा चैप्टर, वो देख सकते हो आप, ठीक है। एक दो टॉपिक डिलीट है, वो आप कहीं और से कर लो, बाकी आप चैप्टर देख सकते हो अगर आपको अर्जेंट रहेगा तो। Magnetic field due to electric current, ठीक है। नेक्स्ट मैं ट्राई करूंगा एसी सर्किट, यस अमन, ठीक है। चलो तो आई होप सो मैंने आपको कंप्लीट सिखा दिया है आज, और ऑडियो वीडियो थोड़ा ठीक होगा, थोड़ा सा बैकग्राउंड में नॉइज़ आ रहा है लेकिन ठीक है। यस इंपॉर्टेंट है, सोलेनॉइड और टोराइड दोनों में से एक इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग हमारी एनसीईआरटी वाली चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, ठीक है। वहाँ पर भी दस हज़ार सब्सक्राइबर होने वाले हैं, तो जाओ फटाफट सब्सक्राइब करो उस चैनल को भी। प्लस आप लोग हमारा Telegram group ज्वाइन कर सकते हो। Telegram group का नाम है gyanlab एपी, क्या नाम है, gyanlab एपी नाम है, तो जाके उसको भी सब्सक्राइब करो। सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, अपने फ्रेंड्स का शेयर कर देना, और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना। देखो ठीक है, अच्छा लगे तो कर देना। मिलते हैं next time, bye everyone, take care. अगर वेव ऑप्टिक्स आपको अर्जेंट होगा तो पहले वाला One Shot है वो देख लो।